नमस्ते दोस्तों। दोस्तों, प्रस्तुत है जूठन का अगला भाग भाग नंबर दो और आखिरी भाग। चुनाव प्रचार में रुड़की के आसपास के गांव, मोहल्लों में हम लोग पैदल घूमे थे। उन दिनों लोगों के जीवन को और अधिक पास से देखने का मौका मिला था। उनके दुख दर्द सुने थे। ऐसे लोगों की संख्या ज़्यादा थी जो लोकतंत्र और मत का सही सही अर्थ भी नहीं जानते थे। एक कागज़ का टुकड़ा बक्से में डालकर वे क्या करते हैं, उनकी समझ से बाहर था। कितनी मासूमियत थी उन लोगों में जो आज़ादी के मूल्यों और अर्थों से अनजान थे। सचमुच आज़ादी वहाँ तक पहुँची ही कहाँ थी। सत्ता के दलाल उनका शोषण और इस्तेमाल कर रहे थे। देहरादून लौटते ही मामा और पिताजी के बीच हुई कहा सुनी की खबर जनेसर ने मुझे दी थी। मामा का गुस्सा मेरे प्रति और ज़्यादा बढ़ गया था। उन्हें लग रहा था कि पिताजी को मैंने भड़काकर यहाँ भेजा था। पिताजी उन्हें बहुत कुछ सुनाकर गए थे। मैं चुपचाप अपनी पढ़ाई में जुट गया था। अजीब तंगी के दिन थे। जेब में कोई पैसा नहीं था। सुबह उठकर बिना कुछ खाए पिए कॉलेज चला जाता था। दोपहर को लौटकर चूल्हे में लकड़ी जलाकर कच्चा पक्का कुछ बना लेता था। जसबीर दोपहर को कभी कभी आता था। विमला भाभी अपने मायके गई हुई थी। मामा दोपहर को अपने ठिकानों से रोटियां लेकर आते थे, लेकिन मेरा मन उन्हें खाने का नहीं होता था। उन रोटियों को देखते ही इच्छा मर जाती थी। बस जैसे तैसे दिन कट रहे थे। शाम को मैं जनेसर के साथ लकड़ी की टाल पटेल नगर में चला जाता था, जहां ट्रकों में लकड़ी चढ़ाने उतारने की मजदूरी मिल जाती थी। एक दो घंटा काम करके पाँच दस रुपये हाथ में आ जाते थे, जो जेब खर्च के काम आते थे। काम भारी और थका देने वाला होता था। जनेसर की तो आदत थी यह सब काम कर लेने की, लेकिन मेरे लिए मुश्किल होता था। जब जेब में दो चार रुपये रहते थे तो कॉलेज में खाली पीरियड के समय महेश्वरी की चाय की दुकान में बंद और चाय से नाश्ता कर लेता था। ये दोनों चीज़ें पचास पैसे में आ जाती थी। पैसे ख़त्म होते ही फिर पेट खाली, चाय नाश्ता बंद। कुछ दिन बच्चों को ट्यूशन भी पढ़ाया। इंद्रेश नगर में शाम का स्कूल भी हम लोगों ने शुरू किया था। भूखन लाल ने योजना बनाई थी, लेकिन जैसे ही भूखन लाल को आईआरडी में नौकरी मिली, स्कूल बंद हो गया था।
जसबीर सर्वे ऑफ इंडिया में नौकरी करता था। तनख्वाह में से आधे से ज़्यादा कर्ज उतारने में चले जाते थे। माया की शादी के लिए जो कर्ज लिया था, उसके ब्याज की दर बहुत ज़्यादा थी। हाथ में बहुत ही कम पैसे बचते थे। देहरादून की पहली सर्दी मेरे लिए बहुत कष्टदायक रही थी। मेरे पास सर्दियों में पहनने के लिए कोई गर्म कपड़ा नहीं था। गाँव में तो चादर या खेस की बुक्कल मारकर कक्षा में बैठ जाते थे। यहाँ वह सब संभव नहीं था। स्वेटर की सख्त ज़रूरत थी। देहरादून नगर पालिका सफाई कर्मियों को खाकी रंग की जर्सी देती थी, साथ में गाढ़े खद्दर की एक मोटी कमीज भी देती थी। ये कपड़े सफाई कर्मियों की पहचान थे। दूर से ही पता चल जाता था। उन्हें देखते ही लोग कहते थे, जमादार है। मैंने लकड़ी की टाल से तीस चालीस रुपये जमा कर लिए थे। एक सफाई कर्मी से वह खाकी जर्सी खरीद ली थी उन रुपयों में से। ड्राई क्लीनर को देकर इस जर्सी को हरे रंग में रंगवा दिया था, लेकिन रंग बदल जाने से भी इस जर्सी की पहचान नहीं बदली थी। पहले दिन जब मैं इसे पहनकर कॉलेज गया तो लड़के जमादार कहकर चिढ़ाने लगे थे। यह स्वेटर मुझे सर्दी से तो बचा रहा था, लेकिन छात्रों के व्यंग्य सर्दी से भी ज़्यादा तकलीफ दे थे। कई बार सोचा इसे नहीं पहनूंगा, लेकिन अंत में इरादा पक्का हो गया, देखता हूँ कब तक चिढ़ाएंगे। टाल से कमाए रुपयों में से स्वेटर खरीदने के बाद कुछ रुपए बचे थे। उन रुपयों से मैंने तिब्बती बाजार से कुछ मोटी ऊन सस्ते दामों में खरीद ली थी। इससे एक हाफ स्वेटर बन गया था। ये स्वेटर स्वर्णलता भाभी ने अपने हाथ से बनाकर मुझे दिया था। इस तरह देहरादून की पहली सर्दी से मैं बच गया था। एक रोज कॉलेज में कुछ लड़के किसी ट्रेनिंग की बात कर रहे थे। पुरुषोत्तम भी उनके साथ था। मैं भी उनके पास जाकर बैठ गया था, लेकिन मैं उनकी बातचीत का सार समझ नहीं पाया था। उनके चले जाने के बाद मैंने पुरुषोत्तम से पूछा तो उसने कहा, रायपुर में कोई बम फैक्ट्री है जहाँ मशीनों के कलपुर्जों का काम सिखाया जाता है। ट्रेनिंग में हाई स्कूल पास लड़के लिए जाते हैं। मैंने उससे कहा, चलो रायपुर चलकर पता करते हैं। उसने पूछा, तुम जानते हो फैक्ट्री कहाँ है? हाँ, सुरजन के साथ एक दो बार रायपुर गया था, मैंने उत्तर दिया। मैं और पुरुषोत्तम दोनों रायपुर की ओर चल पड़े थे। आईआरडीई के मुख्य द्वार पर हमने सुरक्षा गार्ड से पूछा तो उसने बताया कि आर्डिनेंस फैक्ट्री आगे है।
आर्डिनेंस फैक्ट्री के मुख्य द्वार पर हमने फिर पूछताछ की। उन्होंने हमें इंतज़ार करने के लिए कहा। दस मिनट बाद एक व्यक्ति द्वार पर आया। बोला, ट्रेनिंग के बारे में कौन पूछ रहा था? मैंने कहा, मैं पूछ रहा था। उस व्यक्ति ने कहा, अगला बैच जुलाई में लिया जाएगा। आप लोग एक चिट्ठी भेज दो जनरल मैनेजर के नाम। फॉर्म घर के पते पर पहुँच जाएगा। हमने उसी समय लौटते हुए रायपुर आर्डिनेंस फैक्ट्री के डाकघर से एक एक पोस्ट कार्ड खरीद कर वहीं लिखकर डाक पेटी में डाल दिया था। पंद्रह बीस दिन बाद फॉर्म घर के पते पर आ गया था। मैंने चुपचाप फॉर्म भरकर भेज दिया था। कुछ दिन बाद लिखित परीक्षा हुई थी, जिसमें मेरा चयन हो गया था। मौखिक परीक्षा में भी मैं पास हो गया था। इस तरह मेरी पढ़ाई बीच में ही छूट गई थी। अप्रेंटिस बनकर मैं आर्डिनेंस फैक्ट्री देहरादून में प्रवेश पा गया था। फैक्ट्री में दाखिल होने से पहले मुझे उस काम के विषय में कोई जानकारी नहीं थी। हाँ, इतना ज़रूर था कि पारिवारिक स्तर पर जो हजारों वर्षों से मेरे पुरखे काम कर रहे थे, वह मुझे नहीं करना है। मैंने पिताजी को चिट्ठी लिखकर बता दिया था कि मैंने पढ़ाई छोड़ दी है और एक सरकारी कारखाने में मशीन के कल पुर्जे का तकनीकी काम सीख रहा हूँ। उन्हें इस बात से खुशी हुई थी। वे बार बार एक ही बात कह रहे थे, जात से तो पीछा छूटा, लेकिन जाति से मृत्यु पर्यंत पीछा नहीं छूटता। इस तथ्य से वे अंत तक अपरिचित रहे। मैं आत्मनिर्भर बन जाने के सपने देखने लगा था। घोर गरीबी के बीच जिए दिन मैं भूल नहीं पा रहा था। तकनीकी शिक्षा पाकर जीविका के लिए दो वक्त की रोटी कमा लेने का रास्ता खुलने लगा था। प्रशिक्षण के दौरान भत्ते के रूप में एक सौ सात रुपये प्रति माह मिलने लगे थे, जो उन दिनों मेरे लिए एक बहुत बड़ी राशि थी। पैसे मिलते ही मैं पूरे रुपए जसबीर के हाथ में रख देता था। वह उसमें से बीस रुपये जेब खर्च के लिए मुझे देता था। सुबह सात बजे ही मैं घर से निकल जाता था। शाम को साढ़े पाँच बजे तक लौट आता था। साइकिल से ही फैक्ट्री जाता था। सुबह उठकर जसबीर दो तीन पराठे मेरे बैग में रख देता था, जिन्हें मैं दोपहर के लंच में खाता था। मेरे लिए पराठे बनाने के बाद जसबीर मामा के काम में हाथ बटाने निकल जाता था। मामा की ड्यूटी स्टेशन के सामने गांधी रोड पर थी, जहां होटलों के अलावा एक तांगा स्टैंड भी था। वहां से मामा को कुछ अतिरिक्त आमदनी हो जाती थी। मामा का काम करके जसबीर अपने दफ्तर जाता था। वह रोज का काम था। मामा और जसबीर में पटरी बैठने का सूत्र शराब थी। शाम को वे दोनों मिलकर पीते थे। शराब की यह लत आगे चलकर जसबीर के लिए घातक सिद्ध हुई थी। उसकी मौत का कारण भी बनी।
एक दिन जब मैं फैक्ट्री में जा रहा था, दर्शन लाल चौराहे के पास कमला मिल गई। कमला गिरवर की लड़की थी, जो उन दिनों आईटीआई में प्रशिक्षण ले रही थी। हम लोग गिरवर के ही मकान में किराएदार थे। उसने मुझे देखकर रुकने का इशारा किया। उसे आईटीआई पहुँचने में देर हो रही थी। आईटीआई मेरे रास्ते में ही पड़ता था। वह मेरी साइकिल के कैरियर पर बैठ गई थी। मैंने उसे सर्वे चौक उतार दिया था। शाम को जब मैं लौटकर आया, मामा ने मेरे खिलाफ मोर्चाबंदी की हुई थी। मामा ने पता नहीं कैसे देख लिया था या किसी से उन्हें पता चला था। कमला का मेरी साइकिल पर बैठना एक बड़ा जुर्म था उनकी दृष्टि में, जबकि यह मात्र संयोग था। जसबीर ने मुझे बहुत डांटा था। मैंने उन्हें समझाने की कोशिश की थी, लेकिन वे दोनों मेरी बात ही नहीं सुन रहे थे। दोनों ने मिलकर ऐसा हंगामा किया कि थक कर मैंने ही चुप्पी साध ली। मुझ पर जो आरोप लगाए जा रहे थे वे निराधार थे। जो मेरे मन में नहीं था वही थोपा जा रहा था। एक साधारण सी बात को इतना तूल दे दिया गया था। मेरे मन की शांति भंग हो गई थी। घर से भाग जाने का मन हो रहा था। वह रात मेरे लिए किसी यातना से कम नहीं थी। गिरवर का परिवार और हम एक ही आंगन में थे। हर घड़ी का साथ था। कमला को यदि मैंने अपनी साइकिल पर बैठा भी लिया था तो ऐसा क्या अपराध हो गया था जो मुझे इस तरह जलील किया गया। मैं इस तनाव से मुक्त होने के लिए बेचैन रहने लगा था। किसी ऐसे अवसर की ताक में था जो मुझे जीवन से आज़ाद कर दे। इन दिनों पुस्तकें मेरी सबसे गहरी मित्र थी, जो हौसला देती थी। फैक्ट्री से लौटकर दो तीन घरों में ट्यूशन पढ़ाने के लिए जाने लगा था। स्वयं को व्यस्त रखता ताकि मामा से ज़्यादा वास्ता ही ना पड़े। इन्हीं दिनों मैंने अंग्रेजी और बंगला से अनुवादित अनेक उपन्यास पढ़े थे। डॉक्टर अंबेडकर की पुस्तकें ढूंढने से भी नहीं मिलती थी उन दिनों। दशहरे की छुट्टी थी। छावनी क्षेत्र में एक सर्किट हाउस है, जहां फूल सिंह रसोईया था। सुरजन अक्सर वहां जाता था। उसकी ससुराल की ओर से फूल सिंह परिचित था, बल्कि एक पारिवारिक रिश्ता भी था उनसे। दशहरे के दिन हम वहां सुबह ही पहुंच गए थे। सर्किट हाउस के पास एक विशाल मैदान है, जहां छावनी की तमाम गतिविधियां केंद्रित होती थी। वहीं हेलीकॉप्टर उतरने की पट्टी भी बनी हुई थी। जब भी कोई विशिष्ट व्यक्ति देहरादून आता था, इसी पट्टी पर हेलीकॉप्टर उतरता था। दशहरे के दिन इस मैदान में विशेष चहल पहल रहती थी। मैं और सुरजन भी इस चहल पहल को देखने वहां पहुंच गए थे। हजारों की भीड़ थी मैदान में।
भीड़ के बीच एक छोटा सा गड्ढा था, जिसके एक किनारे बड़ी सी मजबूत बल्ली के साथ एक खूब मोटा तगड़ा भैंसा बंधा हुआ था। उसके पास ही सेना की सशस्त्र टुकड़ी खड़ी थी। एक और टेंट लगा था, जहां कुर्सियों पर कुछ विशिष्ट लोग और उनके परिवारजन बैठे हुए थे। एक किनारे बैंड बज रहा था, जहां कुछ लोग बैंड की धुन पर नाचने की कोशिश कर रहे थे। पूरा माहौल उत्सव और उमंग से भरा हुआ था। इसी बीच भीड़ को चीरता हुआ एक बलिष्ठ व्यक्ति मैदान में दाखिल हुआ। उसके जिस्म पर मात्र एक जांघिया था लाल रंग का, सिर पर पगड़ी थी, गले में गेंदे के फूलों की माला, माथे पर लाल टीका। वह एक कसरती बदन का पहलवान जैसा था। हाथों में एक विशाल खुखरी उठाए वह भैंसे के पास आकर रुक गया था। उसके आगे पीछे एक ब्राह्मण पुजारी हाथ में पूजा का थाल लिए हुए चल रहा था। भैंसे के पास पहुंचकर पुजारी ने भैंसे के ऊपर सिंदूर, चावल, हल्दी फेंके। उसके सींगों पर भी हल्दी लगाई। इस बीच वह लगातार ऊंची आवाज में संस्कृत के श्लोक दोहरा रहा था। पूजा समाप्त होते ही सेना अधिकारी ने टुकड़ी को अटेंशन का आदेश दिया। उसके दूसरे आदेश पर हवाई फायर होने लगे। साथ ही उस बलिष्ठ व्यक्ति ने दोनों हाथों से खुखरी ऊपर उठाई और पलक झपकते ही भैंसे की गर्दन पर वार किया। देखते ही देखते भैंसे का धड़ और सिर अलग अलग हो गए थे। भैंसे के शरीर से लाल लाल रक्त के फव्वारे फूट रहे थे। रक्त गड्ढे में जमा हो गया था। भैंसे की गर्दन कटते ही चारों ओर खुशी की लहर दौड़ गई थी। लोग नाचने लगे थे, जोर जोर से चिल्ला रहे थे। एक ओर मुर्गों और बकरों की बलि दी जा रही थी। कुल मिलाकर एक भयावह माहौल था, मानो हत्याओं का मेला लगा हो। मैंने सुरजन से वापस चलने के लिए कहा। मुझे अजीब सी घुटन हो रही थी। मेरे लिए वहां खड़ा रहना मुश्किल था। शक्ति पूजा के नाम पर होने वाले पशुवध ने मुझे विचलित कर दिया था। आंखों के सामने भैंसे का सिर बल्ली से बंधा लटक रहा था। एक और भैंसे का सिर विहीन जिस्म पड़ा था। देहरादून और उसके आसपास पशु बलि आम बात थी। देहरादून ही नहीं, गढ़वाल में भी एक देवी खेरावदनी के मंदिर में प्रतिवर्ष भैंसों की बलि देने की प्रथा थी। यह मंदिर पौड़ी जनपद के कांडा नामक स्थान पर है। दीपावली के दूसरे दिन भैंसों की बलि दी जाती है। गढ़वाल कुमाऊं सीमा के निकट बोरोखाल गढ़वाल व मालदे अल्मोड़ा कुमाऊं विकास खंडों के अंतर्गत आयोजित किए जाने वाले कालिंका मेले में ढाई तीन हजार पशुओं की बलि दी जाती है।
धार्मिक अनुष्ठान के नाम पर तथा अपनी मनौतियाँ पूर्ण करने की अभिलाषा में आयोजित परंपरागत मेले में जिला प्रशासन की ओर से जिला अधिकारी, विधायक, जनप्रतिनिधि, बड़े बड़े अधिकारी उपस्थित होते हैं। उनकी मौजूदगी में भैंसों, भेड़ों की बलि दी जाती है। कालिंका का ये प्रसिद्ध 500 वर्ष पुराना पशुवध मेला प्रति तीसरे वर्ष आयोजित होता है। मेले में शराब की बिक्री धड़ल्ले से होती है। मेरठ के प्रसिद्ध नौचंदी मेले और तमिलनाडु के कामाक्षी मेले के समान महत्व वाले इस विशाल मेले में प्रादेशिक सेवा दल के स्वयंसेवक, होम गार्ड्स एवं राजस्व विभाग के कर्मचारी शांति व्यवस्था बनाए रखने के लिए तैनात किए जाते हैं। प्राचीन कालिंका मेला गढ़वाल कुमाऊं की सांस्कृतिक एकता का अनूठा उदाहरण माना जाता है। इस मेले में महिलाएँ अपनी पारंपरिक वेशभूषा और जेवरातों से सजी धजी भाग लेती हैं। वहीं पुरुष हाथों में गंडासे उठाए लोक धुनों पर नाचते गाते चलते हैं। यह मेला इस क्षेत्र की सांस्कृतिक भावना और सभ्यता का दर्पण है, जो कांडा, मुंडनेश्वर, भुखाल आदि पशु बलि मेलों की एक कड़ी है। वर्तमान परिप्रेक्ष्य में ऐसे कर्मकांड धर्म के प्रति सात्विक भाव कैसे पैदा करते हैं, यह मेरे लिए हमेशा हैरानी और शोभ का कारण रहा है। वह भी देवभूमि कही जाने वाली उत्तराखंड भूमि पर। सचमुच मेरे लिए पशु बलि एक घोर अमानुषिक हिंसक प्रवृत्ति का प्रतीक है। आर्डिनेंस फैक्ट्री में एक वर्ष के प्रशिक्षण के बाद एक प्रतियोगितात्मक परीक्षा हुई थी, जिसमें मुझे चुन लिया गया था। उच्च प्रशिक्षण के लिए जबलपुर जाना था, जहां आर्डिनेंस फैक्ट्री प्रशिक्षण संस्थान खमरिया जबलपुर में दो वर्ष रहना था। इस चयन परीक्षा ने मेरे लिए प्रगति के नए द्वार खोल दिए थे। जबलपुर जाने से पूर्व मैं गांव गया था पिताजी और माँ से मिलने। पिताजी ने खुश होकर कहा था, जितना दूर जाओगे उतनी ज़्यादा दुनिया देखोगे। लेकिन माँ चिंतातुर हो गई थी। उसने जबलपुर का नाम भी नहीं सुना था। बार बार पूछ रही थी, यहाँ से कितने कोस है? माँ ने दिल्ली भी नहीं देखी थी, सिर्फ नाम सुना था। माँ की चिंता थी, कहाँ रहोगे, क्या खाओगे, वहाँ के लोगों की बोली कैसी होगी, आदि आदि। मैंने जब उन्हें बताया कि हॉस्टल में रहूँगा, मेस में खाना मिलेगा, वह भी सरकारी खर्च पर, तो वह थोड़ा आश्वस्त हो गई थी। एक कपड़े में बांधकर उसने मुझे दो तीन किलो गुड़ दिया था।
पिताजी ने मेरा हौसला बढ़ाया था। जबलपुर उन सभी के लिए प्रदेश था। देहरादून लौटकर मैंने जबलपुर की तैयारी शुरू कर दी थी। मेरे साथ जाने वालों में विजय बहादुर सोल भी था, जो पंजाब के होशियारपुर ज़िले का रहने वाला था। हरियाणा कबीरपुर गांव में उनकी खेतीबाड़ी थी। पंजाबी जट था वह। ट्रेनिंग के दौरान ही हमारी दोस्ती हो गई थी। वह पंजाबी ही बोलता था, हिंदी बोलने में अटकता था। स्टेशन पर जबलपुर जाने के लिए जब हम पहुँचे, ट्रेनिंग के लड़कों की भीड़ थी। इस भीड़ में जसबीर, जनेसर, बिमला, सुरजन, रहती भाभी जो गांव से एक दो दिन के लिए आ गई थी, स्वर्णलता भाभी, उनकी छोटी बहन चंद्रकला जिसे सभी चंद्र कहकर बुलाते थे, आए थे मुझे विदाई देने। विदा के क्षण बहुत भारी थे। तमाम आभाओं के बीच कुछ कोमल तंतु थे जो हमें एक दूसरे से जोड़े हुए थे। एक नई और अनजान दुनिया की ओर हमारी गाड़ी चल पड़ी थी। परिचित सब पीछे छूट गए थे, रह गई थी सिर्फ कुछ स्मृतियाँ। जैसे जैसे गाड़ी की गति बढ़ रही थी, विदाई का गम भी छटने लगा था। कुलभूषण नैयर की चुहलबाजी शुरू हो गई थी। उसका भी चयन जबलपुर के लिए ही हुआ था। पहली जुलाई 1968 की शाम पाँच और छः बजे के बीच हम रेलगाड़ी से जबलपुर स्टेशन पर उतरे थे। स्टेशन पर ही हमें आर्डिनेंस फैक्ट्री ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट के छात्र मिल गए थे। वे हमें लेने आए थे। उनके मिल जाने से हमने राहत की सांस ली थी। वरिष्ठ छात्र हमें बेहद आत्मीयता से छात्रावास लेकर आए थे। कमरों का आवंटन पहले से तय था। मुझे हॉस्टल नंबर एक के कमरा नंबर तीन में जगह मिली थी। प्रशिक्षण संस्थान के छात्रावास में आकर मैंने एक नई दुनिया से साक्षात्कार किया था। ऐसा बहुत कुछ था जो मेरे लिए अजूबा था। रहने खाने की चिंता नहीं थी। उन दिनों लगभग 200 छात्र थे हॉस्टल में। खूब चहल पहल थी। हॉस्टल की शाम हलचलों से भरी हुई होती थी। वृक्षों के झुरमुट में चिड़ियों की चहचहाट शाम होते ही गूंजने लगती है। वैसे ही गाना बजाना, खेल कूद, हंसी मजाक से लेकर तरह तरह की गतिविधियों से छात्रावास जीवंत हो उठता था। हॉस्टल एक शांत जगह पर था, जिसके एक ओर आर्डिनेंस फैक्ट्री खमरिया थी तो दूसरी ओर गैरिसन अभियंता का कार्यालय, मुख्य मार्ग और हॉस्टल के बीच संस्थान का मुख्य भवन।
ऑडिटोरियम आदि थे। आवासीय क्षेत्र काफ़ी फासले पर था। हॉस्टल के पीछे एक बड़ा सा नाला बहता था, जो हॉस्टल को आवासीय क्षेत्र से अलग कर देता था। प्रशिक्षण संस्थान में एक बंधी बंधाई दिनचर्या थी। सुबह उठते ही साढ़े सात बजे प्रशिक्षण संस्थान की वर्कशॉप जाना पड़ता था। ये वर्कशॉप ऑर्डिनेंस फैक्ट्री के भीतर ही स्थित थी। सुबह सात बजे चाय नाश्ता मिल जाता था। दोपहर बारह बजे खाना। उसके बाद एक बजे से शाम साढ़े चार बजे तक संस्थान के मुख्य भवन में तकनीकी शिक्षा के लिए कक्षाएँ होती थी, जिनमें इंजीनियरिंग से संबंधित तकनीकी ज्ञान दिया जाता था। परस्पर सहयोग के आधार पर छात्रों की एक मेस समिति ही मेस का प्रबंधन करती थी। फिर भी खाने को लेकर अक्सर लड़ाई झगड़े होते रहते थे। वरिष्ठ छात्रों की मनमानी भी ऐसे समय में उभर आती थी। अक्सर रोटियों के कच्चा होने की शिकायत छात्र करते थे। कभी कभार मारपीट की नौबत भी आ जाती थी। कच्ची रोटियों को लेकर विजय बहादुर और मेरा नज़रिया भिन्न था। मैं कभी शिकायत नहीं करता था। विजय बहादुर जब रोटियों को बर्बाद करते किसी को देख लेता था तो वह अपने गुस्से को रोक नहीं पाता था। ओए खोते, तू इस रोटी की कीमत नहीं जानता? ये खेत में उगाने में कितनी मेहनत लगती है, तुझे पता है? उसके इस संवाद को सुनकर कोई भी रोटी फेंकने की हिम्मत नहीं करता था। सचमुच रोटी की कीमत किसान से ज़्यादा और कौन जान पाएगा। विजय बहादुर पंजाब के एक किसान परिवार से था। मैंने बचपन से रोटी को बहुत मूल्यवान वस्तु माना है। इसे बर्बाद करने वाले लोग मुझे अपराधी लगते थे। छात्रावास के दिन कुछ लोगों के लिए मस्ती भरे दिन थे, मेरे लिए व्यक्तित्व निर्माण के। छात्रावास में रहकर ही मैंने पहली बार शतरंज देखी थी। हाथी घोड़े के इस खेल ने मुझे आकर्षित किया था, जिसे सीखने में मुझे ज़्यादा समय नहीं लगा था। छात्रावास में कई साथी थे जो संस्थान से लौटते ही खेलने बैठ जाते थे। मेरे एक प्रशिक्षक थे, ओपी गर्ग, जो शतरंज के शौकीन थे। जब उन्हें पता चला कि मैं भी शतरंज खेलता हूँ तो वे छात्रावास में शतरंज खेलने आने लगे थे। कई बार वे देर रात तक खेलते रहते थे। उन दिनों शतरंज का नशा मुझ पर कुछ ऐसा चढ़ा हुआ था कि इस शतरंज की चालें ही मस्तिष्क में घूमते रहती थी। उन्हीं दिनों प्रेमचंद की कहानी शतरंज के खिलाड़ी पढ़ने को मिल गई थी, जिसे पढ़कर ऐसा लगा जैसे शतरंज एक घातक बीमारी है, जिसमें डूबकर अपने घर, परिवार, देश, राज्य तक की सुध बुध भूल जाते हैं। उफ!
क्या कहानी थी! उस कहानी को पढ़कर मैं कई दिन बेचैन रहा था। असर ये हुआ कि मैं इस खेल से दूर होने लगा था। शतरंज का नशा मुझे ज़्यादा दिन बांध नहीं पाया था। मैं शतरंज का एक अच्छा खिलाड़ी बनते बनते रह गया था, जिसका मुझे अफसोस नहीं, खुशी हुई थी। नए परिवेश और नए वातावरण में पहुंचकर एक नया ही अनुभव हुआ था। काफ़ी बड़ा हॉस्टल था, जिसमें लगभग 500 छात्र एक साथ रह सकते थे। बड़े बड़े कमरे थे। एक एक कमरे में 10 से 12 छात्र थे, अलग अलग जगह से आए हुए। मेरे कमरे में देहरादून, मुरादनगर, कानपुर, पूना आदि के छात्र थे। सभी के पास अपने बिस्तर थे, लेकिन मेरे पास कोई बिस्तर नहीं था। लोहे की चारपाई और एक एक कुर्सी सभी को मिली थी। मेज का काम दीवार के साथ लगी छोटी अलमारी से चल जाता था। हॉस्टल में पहुंचते ही सबसे पहले बिस्तर की समस्या मेरे सामने आई थी। मेरे पास एक सस्ता सा सूटकेस था, जिसमें नाम मात्र के कपड़े थे, कुछ पढ़ने लिखने की सामग्री थी। काफ़ी दिन तक मैं और विजय बहादुर एक ही बिस्तर में सोए थे। लगभग महीने भर बाद रांझी के एक दुकानदार से कपड़ा लेकर एक गद्दा बनवाया था। गद्दे की कीमत हर महीने थोड़ी थोड़ी करके चुकाई थी। प्रशिक्षण के दौरान जो भत्ता मिलता था, उससे मेस का खर्च निकालकर जो थोड़े पैसे बचते थे, उनसे ही बाकी खर्चे पूरे होते थे। बहुत ही तंगी के दिन थे। अन्य साथियों की तरह मौज मस्ती करने की स्थिति मेरी नहीं थी। मेरी कोशिश रहती थी कि हर महीने भत्ते में से कुछ पैसे बच जाएं ताकि मैं पिताजी को मनी ऑर्डर कर सकूं। कुछ मार्क्सवादी विचार के लड़के भी थे। उनके संपर्क में आकर ही मैं मार्क्सवादी साहित्य पढ़ पाया था। विशेष रूप से गोरकी की माँ ने मुझे झकझोर दिया था। चेखव की कहानियों से भी परिचय हुआ था। इन लड़कों के साथ मिलकर मैंने एक थिएटर ग्रुप बनाया था। छात्रावास में नाटकों का पूर्वाभ्यास होता था। संस्थान के ऑडिटोरियम में कई शो भी किए थे। कविताएं भी इन दिनों मैं लिखने लगा था। मेरे बराबर के कमरे में गोविंद मौर्य नाम का एक छात्र था, जो हर वक्त पुस्तकों में डूबा रहता था। राही मासूम रजा का आधा गांव उन दिनों खासा चर्चित था। गोविंद मौर्य ने ही मुझे पढ़ाया था। यशपाल का झूठा सच रात रात भर जागकर पढ़ा था। जिस रोज मैं छात्रावास में पहुंचा था, मेरी मेज के ड्रार में रखी सारा आकाश राजेंद्र यादव की प्रति मिली थी। मैं पूरे दो वर्ष उस कमरे में रहा और कई कई बार उस उपन्यास को पढ़ा।
मध्य वर्ग पर इससे बेहतर रचना मेरी नज़र से नहीं गुजरी। मैंने ही नहीं, और कई लोगों ने इस उपन्यास को उन दिनों पढ़ा था। उन्हीं दिनों छोटे छोटे एकांकी लिखकर उनका मंचन करना भी मैंने शुरू कर दिया था। स्वयं अभिनय एवं निर्देशन भी करने लगा था। उन दिनों रंगकर्म की यह मेरे लिए शुरुआत थी। उन दिनों खमरिया जबलपुर में एक चर्चित रंगकर्मी थे, श्री वर्मा जी। उनके निर्देशन में मैंने कई नाटक किए थे। एक छाया नाटक भी किया था गांधी शताब्दी के अवसर पर, जिसका प्रदर्शन खमरिया के बड़े मैदान में हुआ था। विजय बहादुर सोल और मैं एक ही कमरे में रहते थे। दोनों की पीड़ाओं में एक साम्यता यह भी थी कि मेरी पढ़ाई अधूरी रह गई थी और वह भी आगे पढ़ना चाहता था। यह बात दोनों को सालती थी। हम दोनों ने तय कर लिया था कि कुछ करना है। A M I E engineering private परीक्षाओं से पास की जा सकती थी। हम दोनों फॉर्म लेकर आ गए थे, लेकिन फीस भरने लायक पैसे मेरे पास नहीं थे। मैंने फॉर्म नहीं भरा। विजय ने कहा भी था, यार तू कहे तो मैं अपने बापू से मांग लेता हूँ। मैंने मना कर दिया था, यानी एक बार फिर पढ़ाई जारी रखने के मंसूबों पर पानी फिर गया था। जबलपुर में बिताए दिनों ने मुझे बदल कर रख दिया था। मेरी बोलचाल बदल गई थी। उठने बैठने का रंग ढंग बदल गया था। कई ऐसे मित्र बन गए थे जो लगातार समसामयिक विषयों पर बहस मुबाहिसे करते थे। मैं गोष्ठियों और सांस्कृतिक कार्यक्रमों में सक्रिय हो रहा था। जबलपुर की साहित्यिक गतिविधियों से मैं जुड़ गया था। साहित्य के प्रति मेरा एक नज़रिया भी बनने लगा था। कलावादी रचनाओं की जगह जनवादी सोच आकर्षित करती थी। गांव से पिताजी के हर पत्र में शादी के लिए हाँ कर देने का आग्रह होता था। उन्हें लग रहा था मेरी उम्र बढ़ रही है, इतने दिनों में तो लड़के बाप बन जाते हैं। मैं इनकार करता आ रहा था। मैं गृहस्थी के चक्कर से दूर रहना चाहता था। मुझसे दो वर्ष छोटी बहन माया की शादी तीन वर्ष पूर्व हो चुकी थी। दो वर्ष काफ़ी व्यस्तता में गुजरे थे। ट्रेनिंग भी सुव्यवस्थित चल रही थी। संस्थान में मेरी एक पहचान बन गई थी। हॉस्टल में जाति को लेकर साथियों में कुछ विशेष ऐसा नहीं था जो तकलीफ दे था। हाँ, कभी कभी दिल्ली मुरादनगर के साथी छींटाकशी जरूर कर देते थे। देहरादून और मेरठ के लोगों के अलावा किसी को भी पता नहीं था कि मेरी जाति क्या है, जबकि मेरे नाम के साथ वाल्मीकि उपनाम जुड़ा हुआ था।
संस्थान में कई लोग थे जिनका सानिध्य मुझे मिला। एक श्री लाल जी थे जो मुझे हमेशा अपने घर बुलाते थे। प्रकाश कामले थे जिनसे मैंने बहुत कुछ सीखा था। इन्हीं दिनों ordnance factory training institute Ambernath, Bombay में ड्राफ्टमैन की ट्रेनिंग के लिए आवेदन मांगे गए थे। हमारे संस्थान के लगभग सभी छात्रों ने आवेदन किया था। अखिल भारतीय प्रतियोगिता के आधार पर इस प्रशिक्षण के लिए चयन होना था। लिखित परीक्षा में मेरा चयन हो गया था। साक्षात्कार के लिए मुंबई जाना था। फिर आर्थिक समस्या खड़ी हो गई थी। विजय ने कुछ रुपए दिए थे, तभी मैं साक्षात्कार के लिए जा पाया था। खमरिया से प्रशिक्षण पूरा होते होते मुंबई से बुलावा आ गया था। खुशी तो हुई थी, लेकिन परिवार की जीर्ण अवस्था आंखों में घूम रही थी। प्रशिक्षण खत्म होते ही ऑर्डिनेंस फैक्ट्री में काम मिल जाने की पूरी संभावना थी। काम मिल जाने का अर्थ था आर्थिक स्थिति में सुधार। जीविका के लिए नौकरी की ज़रूरत थी, इसीलिए आगे ढाई वर्ष और ट्रेनिंग कर पाना मुश्किल था। मैंने अपने संस्थान के वरिष्ठ प्रशिक्षक श्री थॉमस के सामने अपनी समस्या रखी। उन्होंने गंभीरता से मेरी बात सुनी और कहा, जहाँ इतने दिन चल गया है, ढाई वर्ष और चलने दो। अंबरनाथ मुंबई के प्रशिक्षण के बाद तुम एक अच्छी स्थिति में आ जाओगे। उन्होंने मुझे सौ रुपये भी दिए थे। मैंने बहुत कहा, नहीं सर, ये रुपये नहीं लूँगा, लेकिन वे नहीं माने। रख लो, मुंबई बड़ा शहर है, ज़रूरत पड़ेगी, नौकरी लग जाने पर लौटा देना। सौ रुपये एक वरिष्ठ साथी यशपाल कालिया ने दिए थे। इन दो सौ रुपयों की बदौलत ही मैं मुंबई पहुंच पाया था। विजय बहादुर सोल को जबलपुर में छोड़कर मैं मुंबई के लिए रवाना हो गया था। उससे अलग होने की पीड़ा से मेरा मन भारी था। तीन वर्षों से हर पल का साथ था। विजय की आंखों में भी आंसू थे। विजय और मेरे बीच गहरे संबंध बन गए थे। उसके बगैर मुझे अधूरापन महसूस होता था। अपनों से कहीं ज़्यादा था मेरे लिए विजय बहादुर सोल। खमरिया हॉस्टल में रहते हुए मेरे पास काफ़ी पुस्तकें हो गई थी। उन्हें बम्बई ले जाने के लिए मेरे पास उस समय कोई साधन नहीं था। व्हीकल फैक्ट्री जबलपुर में मेरे एक साथी थे करण सिंह। मैं और विजय कुछ दिन उसके ही साथ रहे थे। बम्बई जाने से पहले मैंने अपनी तमाम पुस्तकें उसके पास रख दी थी। उसने भी वादा किया था किसी के साथ मुंबई भेज देगा, लेकिन हालात कुछ ऐसे बनते गए, ना मैं लौटकर जबलपुर आ सका और ना करण सिंह ने पुस्तकें भेजी। कुछ दिन पत्र व्यवहार भी चला, लेकिन कुछ समय बाद पत्रों का सिलसिला भी टूट गया था। करण सिंह को और विजय सोल को मेरी उन साहित्यिक पुस्तकों में कोई रुचि नहीं थी। उनके लिए वे रद्दी से ज़्यादा कोई अहमियत नहीं रखती थी। उसी में सारा आकाश की वह प्रति भी थी जो किसी अजनबी ने मेज़ की ड्रॉर में मेरे लिए रख छोड़ी थी या भूल से छूट गई थी।
आठ जुलाई 1970 की शाम थी। मैं अपने थोड़े से सामान के साथ आर्डिनेंस फैक्ट्री ट्रेनिंग संस्थान अंबरनाथ के छात्रावास में पहुँचा था। कल्याण रेलवे स्टेशन पर संस्थान की गाड़ी खड़ी थी। जबलपुर से और भी कई लोग आए थे। छात्रावास अंबरनाथ की पहाड़ी की तलहटी में एक खूबसूरत स्थान पर था। आर्डिनेंस फैक्ट्रियों में इस संस्थान और इसके छात्रावास की एक विशिष्ट महत्ता थी। यहाँ प्रशिक्षित तकनीशियन, ड्राफ्ट्समैन भारत के श्रेष्ठ तकनीशियनों और ड्राफ्ट्समैन में गिने जाते थे। छात्रावास में शाम बेहद जीवंत होती थी। जिम्नास्टिक, इंडोर गेम्स आदि की सुविधाओं के साथ स्विमिंग पूल एवं पुस्तकालय, वाचनालय भी थे। छात्रावास का पुस्तकालय देखकर मैं रोमांचित हो उठा था। इसी पुस्तकालय में मैंने Pasternak, Hemingway, Victor Hugo, Pierre Louis Tolstoy, पर Perls Buck, Turgenev, Dostoevsky, Stevenson, Oscar Wilde, Romain Rolland, Emile Zola को पढ़ा था। यहीं रहते हुए रविंद्रनाथ टैगोर, कालिदास का संपूर्ण वाक में पढ़ा था। छात्रावास के एक एक कमरे में दस दस छात्र रहते थे। मेरे साथ थे Sudama Patil Marathi Bhusawal, V K Upadhyay Kanpur, P C Mridha Bengali, K C Roy Bengali, Dilip Kumar Mitra Bengali, B K Jan Katni Madhya Pradesh, Gour Mohan Das Bengali Calcutta और गुलाटी सिख। सुदामा पाटिल से जल्दी ही घनिष्ठता बन गई थी। उसे भी साहित्य में रुचि थी। नाटकों के प्रति उसमें गहरा लगाव था। प्रत्येक शनिवार रविवार को हम दोनों मुंबई नाटक देखने पहुँच जाते थे। कभी कभी सप्ताह के बीच में कोई अच्छा प्रदर्शन हुआ तो हॉस्टल से चोरी छिपे जाना पड़ता था। दस बजे रात में छात्रावास के गेट पर ताला लग जाता था। दीवार छलांग कर आने में पकड़े जाने का डर रहता था। कई बार नाले के रास्ते हम लोग छात्रावास में पहुँच जाते थे। एक रोज गेट के ताले की चाबी मेरे हाथ लग गई थी। उसी रोज मैंने फैक्ट्री में जाकर एक चाबी बना ली थी। चाबी बनते ही हमारी समस्याओं का समाधान हो गया था। लेकिन एक रोज हम दोनों फंस ही गए थे। रात बारह बजे तक दरबान पुस्तकालय के बरामदे में सो जाता था। हम चुपके चुपके बंद ताला खोलकर अंदर आ जाते थे। अंदर आकर फिर से ताला बंद कर देते थे। उस रोज दरबान जाग रहा था। हमें ताला खोलते देखकर वह चिल्लाया, ताला खुल चुका है, हम अंदर आ गए। उसने वार्डन से शिकायत करने की धमकी दी। मैंने उससे पूछा, क्या शिकायत करोगे? तुम लोग ताला खोलकर बाहर से अंदर आए हो, दरबान ने कहा।
मैंने उसे डांटते हुए कहा, हम बाहर नहीं, अंदर ही थे। तुम ताला लगाना ही भूल गए हो, इसे बंद करो। काफ़ी गर्मा गर्मी हो गई थी। हो हुल्ला सुनकर वार्डन उपाध्याय भी वहाँ आ गए थे। मुझे देखते ही बोले, महर्षि, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? वे मुझे इसी नाम से बुलाते थे। मैंने पूरे आत्मविश्वास से कहा, वार्डन साहब, ये दरबान ताला बंद करना भूल गया है। देखो, ताला खुला हुआ है अभी तक। वही इसे समझाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन ये मानता ही नहीं है। उस रोज़ किसी तरह मामला रफा दफा हो गया था, लेकिन वार्डन को हम दोनों पर शक था। हमने भी कुछ समय के लिए अपनी गतिविधियाँ स्थगित कर दी थी। अमरनाथ के गांधी आश्रम में श्रीराम लागू के अभिनीत नाटक का मंचन था। नाटक के टिकट बहुत ही मुश्किल से मिले थे। नट सम्राट की भूमिका में श्रीराम लागू ने धूम मचा रखी थी। मेस से खाना खाकर हम लोग चुपचाप बाहर निकल आए थे। साढ़े नौ बजे से नाटक था। उस समय सवा नौ बज चुके थे। पाटिल और मैं जल्दी जल्दी स्टेशन जाने वाली सड़क से जा रहे थे। अचानक सामने से उपाध्याय जी आते दिखाई पड़े। उन्होंने भी हमें देख लिया था। महर्षि, इस वक्त कहाँ चले? उन्होंने डांटते हुए पूछा। हम दोनों एक दूसरे का मुंह देख रहे थे। अचानक पाटिल बोल पड़ा, सर, सिर में दर्द था, स्टेशन तक जा रहे हैं, चाय काफ़ी पीकर अभी लौट आएंगे। क्यों, मेस में चाय काफ़ी नहीं मिलती? मिलती तो है सर, लेकिन आज दूध नहीं बचा, इसलिए स्टेशन तक जा रहे हैं। पाटिल ने बहाना मारने की कोशिश की। उपाध्याय जी ने कहा, आओ मेरे साथ, मैं काफ़ी पिलाऊंगा। वे हमें रोक कर अपने क्वार्टर पर ले आए। नाटक के टिकट हमारी जेब में कुनमुना रहे थे। समझ में नहीं आ रहा था इनसे पीछा कैसे छुड़ाएं। हमें ड्राइंग रूम में बैठाकर उन्होंने अपनी पत्नी से चाय बनाने को कहा और सामने सोफे पर बैठ गई। मैंने पाटिल की ओर कनखियों से देखा। वह अंदर ही अंदर मुस्कुरा रहा था। श्रीमती उपाध्याय जैसे ही चाय बनाने के लिए रसोई में घुसी, मैंने उठते ही कहा, अम्मा जी, वार्डन साहब बेकार में आपको तकलीफ दे रहे हैं, लाइए चाय मैं बनाता हूँ। वे मुझे देखते ही खुश हो गई। महर्षि, तुम आए हो, बैठो बैठो, मैं बनाती हूँ चाय। मैंने उनके पास जाकर धीरे से कहा, अम्मा जी, आज हम दोनों गांधी स्कूल में नाटक देखने जा रहे थे, वार्डन साहब घेर कर यहाँ ले आए, ये देखो टिकट, लेकिन उन्हें पता नहीं है। अम्मा जी ऊपर से नीचे मुझे घूरते हुए बोली, अच्छा नाटक है? मैंने कहा, अम्मा बहुत अच्छा है। तो जाते क्यों नहीं? वे हंसते हुए बोली, कैसे जाएं, वार्डन साहब इजाज़त नहीं देंगे। मैंने रुआंसा होकर कहा। वे उठकर ड्राइंग रूम में आ गई। अरे कैसे वार्डन हो, बच्चों को घूमने फिरने भी नहीं देते।
जाओ महर्षि, लेकिन जल्दी ही लौट आना। उपाध्याय जी कुछ बोल नहीं पाए थे। हम दोनों ने जो दौड़ लगाई, सीधे गांधी स्कूल में आकर ही दम लिया। नाटक शुरू हो चुका था। रात एक बजे शो छूटा था। हॉस्टल का ताला खुला छोड़कर दरबान सोया हुआ था। सुदामा ने ताला बंद करते हुए कहा, जय अम्मा जी। उन दिनों हमने विजय तेंदुलकर के मराठी नाटक सखाराम बाइंडर, गिधाड़े, खामोश अदालत जारी है देखे थे। मुंबई में थिएटर यूनिट के है वदन, आषाढ़ का एक दिन आदि में अमरीश पुरी, अमोल पालेकर, सुनीला प्रधान, सुलभा देशपांडे के अभिनय ने इन नाटकों को सजीव बना दिया था। छात्रावास में भी हमने एक नाट्य दल गठित कर लिया था। नाटकों का पूर्वाभ्यास शुरू कर दिया था। अंबरनाथ में कई जगह हमने मंचन भी किए थे। इसी बीच पूना में गवई बंधु कांड हो गया था। पूना के पास एक गांव में स्वर्णों ने गवई बंधुओं की आंखें फोड़ दी थी। इस घटना से मुंबई पूना में तनाव बढ़ गया था। दलित पैंथर की सुगबुगाहट शुरू हो चुकी थी। इस घटना को पार्श्व में रखकर मैंने दलित समस्याओं पर एक लेख नव भारत टाइम्स मुंबई को भेजा था, जो उसी बीच छप गया था। इस लेख पर ज़बरदस्त प्रतिक्रियाएं हुई थी। शिवसेना के समर्थक सरकारी कर्मचारी ने मेरे इस लेख की शिकायत संस्थान के प्रिंसिपल श्री देसाई से की थी। प्रिंसिपल ने मुझे अपने कार्यालय में बुलाकर नवभारत टाइम्स की वह प्रति मेरे सामने रख दी थी। ये तुमने लिखा है? जी। उन्होंने दोबारा पूछा, ठीक से देखकर बताओ, ये लेख तुम्हारा है? जी, मेरा ही है, मैंने स्वीकार किया। तुम सरकारी संस्थान में हो, इसके आधार पर तुम्हारे विरुद्ध अनुशासनात्मक कार्रवाई हो सकती है। मैं चुप रहा। थोड़ी देर बाद वे बोले, ट्रेनिंग के दौरान ये सब मत करो, निकाल दिए जाओगे। जाओ, आगे से ध्यान रखना। उन्होंने मौखिक चेतावनी देकर मुझे छोड़ दिया था। लेकिन इस लेख के कारण छात्रावास में कुछ साथियों का व्यवहार बदल गया था। वे मेरी जाति ढूंढने लगे थे, क्योंकि मैंने दलितों के प्रति अपनी संवेदना दिखाई थी, जो उनकी दृष्टि में मेरा अपराध था। इसी बीच सुदामा पाटिल ने आचार्य अत्रे के एक नाटक मारुची मावसी का हिंदी अनुवाद कर डाला था। उसमें मुख्य भूमिका मेरी ही थी। नाटक के प्रथम मंचन के बाद अंबरनाथ के लोग मुझे एक रंगकर्मी के तौर पर पहचानने लगे थे। ओम प्रकाश वाल्मीकि के बजाय वे उस पात्र के नाम से मुझे पुकारते थे। मैं अपने भीतर उत्साह महसूस करने लगा था। इसी दौरान अंबरनाथ के मराठी रंगकर्मी कुलकर्णी से परिचय हुआ था, जो आगे चलकर घनिष्ठता में बदल गया था। कई चर्चित निर्देशकों के साथ काम करने का अवसर भी मिला था।
जहाँ एक ओर मैं अपने लिए रास्तों की तलाश में भटक रहा था, वहीं बार बार पिताजी के पत्र आ रहे थे। वे मेरी शादी करने के लिए चिंतित थे। मुझे प्रशिक्षण के दौरान जो भत्ता मिल रहा था, उसमें से मेस का खर्च निकालकर हर महीने एक निश्चित राशि पिताजी को भेज देता था। हाथ में जो बचते थे, बस उनसे ही खर्च चल रहा था। नाटक के टिकट में हमें छूट मिल जाती थी। विद्यार्थी होने का लाभ हम उठाते थे। रेल में बिना टिकट यात्रा करने के हथकंडे हमने सीख लिए थे। दादर, वीटी, चर्च गेट के टिकट चेकर्स को चकमा देने के कई फार्मूले हमने ईजाद कर रखे थे। कम से कम खर्च में हम मुंबई भ्रमण कर लेते थे। इन्हीं दिनों मेरा परिचय मराठी के दलित साहित्य से हुआ था। दलित साहित्य की रचनाएँ मराठी साहित्य को एक नई पहचान दे रही थी। दया पंवार, नामदेव ढसाल, राजा ढाले, गंगाधर पंतावणे, बाबूराव वागुल, केशव मेशराम, नारायण सुर्वे, रामन निम्बालकर, यशवंत मनोहर के शब्द रगों में चिंगारी भर रहे थे। ऐसी अभिव्यक्ति जो रोमांचित कर एक नई ऊर्जा से भर रही थी। मैं जैसे जैसे दलित साहित्य के संपर्क में आ रहा था, मेरे लिए साहित्य के अर्थ बदल रहे थे। सुदामा पाटिल ने इन दिनों मेरी बहुत मदद की थी। मेरा मराठी का ज्ञान धीरे धीरे विकसित हो रहा था। जबलपुर से गोविंद मौर्य भी इस संस्थान में अगले बैच में आ गया था। अब हम दो से तीन हो गए थे। हम तीनों ने मिलकर बम्बई की वे तमाम दुकानें छान डाली थी, जहाँ हिंदी पुस्तकें मिलती हैं। गिरगांव में हिंदी ग्रंथ रत्नाकर के मालिक से मित्रता हो गई थी। महीने में कम से कम एक बार हम हिंदी ग्रंथ रत्नाकर अवश्य जाते थे। हमारी मंडली में विजय शंकर, नरेंद्र गोगिया, अमित अग्रवाल, राजेश वाजपेयी भी जुड़ गए थे। प्रशिक्षण की तकनीकी पढ़ाई के साथ साहित्यिक अभिरुचि का यह संसार हमारे भीतर लगातार एक नई चेतना भर रहा था। छात्रावास के मस्ती भरे दिनों में भी हम जीवन की कटु और दुर्दम्य सच्चाइयों को महसूस कर रहे थे। छुट्टी होते ही हमारे साथी पिकनिक और सिनेमा की ओर भागते थे। हम गंभीर समस्याओं पर लंबी लंबी बहसों में घंटों बिता देते थे। उन तमाम कार्यक्रमों में हम शामिल थे जो सामाजिक बदलाव की प्रक्रिया तेज करें। कई बार विजय शंकर कहता था, यार तुम लोग कभी जवान भी हुए हो या नहीं? हॉस्टल में जवानी का अर्थ ही कुछ और था, जिसमें हम फिट नहीं होते थे, क्योंकि साहित्य जैसी फालतू चीज़ों ने हमारे मस्तिष्क झुलसा दिए थे।
आर्डिनेंस फैक्ट्री प्रशिक्षण संस्थान अंबरनाथ बम्बई हॉस्टल संस्थान से ज़्यादा दूर नहीं था। पहाड़ी की तलहटी में हॉस्टल बना था। खूबसूरत जगह थी। मेरा रूम पार्टनर सुदामा पाटिल भूसावल का रहने वाला था। पाटिल का एक मित्र रमेश था जो भूसावल का ही रहने वाला था। उसी ने हमारा परिचय कुलकर्णी से कराया था। विनायक सदाशिव कुलकर्णी कॉलोनी के फ्लैट में रहता था। अंबरनाथ में होने वाली सांस्कृतिक गतिविधियों का केंद्र था कुलकर्णी। एक दो मुलाकातों के बाद ही हमारे बीच आत्मीयता बन गई थी। अक्सर शाम को उनके फ्लैट में पहुंच जाते थे। कुलकर्णी मीट मछली खाने का शौकीन था। घर की रसोई में संभव नहीं था, इसलिए रविवार की दोपहर मेस में बना मीट उन्हें खींच लाता था। बातचीत में आत्मीय थे। उम्र में हम दोनों से काफ़ी बड़े थे। उनकी छोटी बेटी सविता मेरी हम उम्र थी, कॉलेज में पढ़ती थी। हर रविवार कुलकर्णी के मेस में खाना खाने से सुदामा पाटिल और मेरे मेस बिल बढ़ने लगे थे। प्रशिक्षण के दौरान मिलने वाले भत्ते से मुझे गांव पिताजी को पैसा भेजना पड़ता था। पाटिल की स्थिति भी वैसी ही थी, मुझसे बेहतर ज़रूर थी, लेकिन दो छोटे भाई कॉलेज में पढ़ रहे थे, उनका खर्चा भेजना पड़ता था। हम दोनों काफ़ी मितव्ययता से चलते थे, फिर भी हाथ तंग रहता था। मेरे पास कपड़ों की भी तंगी थी, बस किसी तरह खींच रहा था। ऐसे में कुलकर्णी का हर इतवार मेस में लंच लेना खर्चा बढ़ाने वाला था। एक दिन सुदामा पाटिल ने दुखी मन से कहा था, ये बामन हर रविवार टपक पड़ता है। हमारी शामें कुलकर्णी के घर गुजरती थी, लेकिन खाना लौटकर मेस में ही खाते थे। सुदामा पाटिल को उपवास, पूजा आदि में विश्वास था। नियमित मंदिर जाता था। अंबरनाथ के एक खूबसूरत प्राचीन शिव मंदिर है। पाटिल सप्ताह में दो दिन इस मंदिर में जाता था। मुझे इन सब में कोई रुचि नहीं थी। अंबेडकर और मार्क्सवादी साहित्य ने मेरी सोच बदल दी थी, लेकिन पाटिल के साथ मैं मंदिर तक जाता था और पुलिया पर बैठ जाता था। शांत जगह पर मंदिर परिसर मोहक लगता था। अक्सर मिसेज कुलकर्णी सविता के साथ मंदिर जाती थी। कई बार मंदिर परिसर में हम लोग साथ होते थे। एक रोज़ मुझे पुलिया पर बैठे देखकर सविता भी वहीं बैठ गई थी। मिसेज कुलकर्णी मंदिर में चली गई थी। आप मंदिर में क्यों नहीं जाते? सविता ने सहजता से पूछा था। इन मंदिर की मूर्तियों में मेरी कोई आस्था नहीं है, मैंने अपने मन की बात कह दी थी। वह मुझसे सटकर बैठी थी। मुझे एक अजीब सा एहसास गुदगुदा रहा था। वह जिद करने लगी थी, चलो मंदिर में चलते हैं, सुदामा दादा बड़े भैया अंदर हैं।
हाँ, पाटिल अंदर है, आप भी जाओ, मैं यहीं ठीक हूँ। मैंने उसे टालना चाहा था। वह चुपचाप पुलिया पर बैठ गई थी। कुछ देर की चुप्पी के बाद बोली, आप इतना चुप क्यों रहते हैं? मुझे सुनना अच्छा लगता है, मैंने सहज भाव से कहा था। वह खिलखिला पड़ी थी। उसका हंसना मंदिर की घंटियों जैसा था। अचानक उसने कहा, आप फिल्म देखते हैं? हाँ, कभी कभी। हमारे साथ चलोगे? उसने मेरी बाह को अपनी बाह में लपेट लिया था। मैंने टालने की गर्ज से कह दिया था कि सुदामा पाटिल से पूछकर बताऊंगा। सविता नाराज हो गई थी। क्यों, आप मेरे साथ नहीं चल सकते? उस रोज कहीं मन में झरना फूटने की कलकल सुनाई पड़ी थी। स्वभाव संकोची था। पारिवारिक परिवेश दिलो दिमाग पर हावी था। इस एहसास की भनक स्वयं को भी लगने नहीं दी थी, क्योंकि हम दोनों के बीच कई तरह के फासले थे जो लगातार मुझे रोकते थे। ऐसी छोटी मोटी घटनाएं कई बार हुई थी जो इस बात का संकेत थी कि उसका झुकाव मेरी ओर बढ़ रहा है। वह हॉस्टल में भी आने लगी थी। सुदामा उसे हॉस्टल आने से रोकता था, कभी कभी डांट भी देता था, लेकिन सुदामा की डांट का उस पर कोई फर्क नहीं पड़ता था। हॉस्टल में वह मेरी किताबों को उलट पुलट कर देखती थी। कभी कभी इधर उधर फैली किताबों को करीने से सजा देती थी। मैं इसका खाना उसे पसंद नहीं था, वह शाकाहारी थी। दीपावली से एक दिन पहले चतुर्दशी की सुबह मिसेज कुलकर्णी ने अपने घर बुलाया था, वह भी सुबह चार बजे। मैंने पाटिल से पूछा तो सुनकर वह हंस पड़ा। मेरी समझ में नहीं आया था पाटिल के हंसने का कारण। मैंने जोर देकर पूछा तो बोला, मजा करो, मिसेज कुलकर्णी तुम्हें तेल और उबटन से नहलाएंगी। मतलब? मैंने आश्चर्य से पूछा। पाटिल ने बताया था कि महाराष्ट्रियन ब्राह्मणों में यह एक परंपरा है। घर की स्त्री परिवार के पुरुष सदस्यों को उबटन और तेल मालिश करके स्नान कराती हैं ब्रह्म मुहूर्त में। उसकी बात सुनकर मैंने उससे पूछा था कि तुम आओगे? उसने मना कर दिया था। साथ ही कहा भी था कि उसे नहीं बुलाया है। उस रात मैं ठीक से सो नहीं पाया था। एक तो सुबह चार बजे उठकर जाना था, दूसरे मैं एक अजीब से अंतर्द्वंद में फंसा हुआ था। कुलकर्णी परिवार की आत्मीयता मुझे आकर्षित भी कर रही थी, फिर भी पारिवारिक स्थितियों के कारण संकोच था। बरामदे में तीन चौकियां रखी थी। कुलकर्णी, अजय और मैं चौकियों पर बैठ गए थे। उस वक्त मुझे रह रहकर अपने घर गांव का दम घोटू वातावरण याद आ रहा था। मिसेज कुलकर्णी ने बारी बारी से हम तीनों को उबटन और तेल लगाया था। तेल से मोहक सुगंध आ रही थी। मैंने कच्छे से ऊपर तौलिया लपेट रखा था। मिसेज कुलकर्णी ने तौलिए को अलग रख देने के लिए कहा। मैंने कहा कि मुझे संकोच होता है। मिसेज कुलकर्णी ने तौलिया छीनते हुए कहा, तुम मेरे बेटे अजय जैसे हो, फिर माँ से कैसी शर्म। उसी क्षण मेरा मन भावुकता से भर गया था। बरबस अपनी माँ की याद आ गई थी जो कुछ दिनों से बीमार थी।
मिसेज कुलकर्णी के हाथों से नर्म कोमल वात्सल्यपूर्ण स्पर्श ने मुझे अपनी माँ के खुरदरे स्पर्श की याद दिला दी थी। सिरहाने बैठकर जब माँ मेरे बालों में उंगलियाँ घुमाती थी, मेरी चेतना जैसे नींद की गोद में समा जाती थी। मिसेज कुलकर्णी ने गुसलखाने में गर्म पानी से नहलाया था। मुझे लगातार एक अज्ञात भय सता रहा था कि यदि इन्हें इसी वक्त पता चल जाए कि मेरा जन्म एक अछूत जाति चूहड़ा में हुआ है तो अंजाम क्या होगा। उन्हीं दिनों पूना में गंवई बंधुओं की आंखें फोड़ दी गई थी, जिसे लेकर दलित समाज ने बम्बई पूना में एक ज़बरदस्त आंदोलन खड़ा कर दिया था। कुलकर्णी परिवार में मुझे बेइंतहा प्यार और विश्वास मिला। कभी परायेपन का एहसास नहीं हुआ, लेकिन सविता का मेरी ओर झुकते जाना मुझे भयभीत कर रहा था। मैं ऐसे क्षणों में असहज हो जाता था। सविता जितना करीब आती, मैं भागने की कोशिश करता। एक रोज कुलकर्णी के घर प्राध्यापक कांबले से भेंट हुई। कुलकर्णी और कांबले में मराठी नाटकों पर कोई गंभीर चर्चा चल रही थी। मैं और पाटिल इस चर्चा को चुपचाप सुन रहे थे। इसी बीच मिसेज कुलकर्णी चाय लेकर आई थी। चाय पीते पीते मेरा ध्यान कांबले के प्याले पर गया। प्याला हमारे प्यालों से अलग था। मैंने सुदामा पाटिल से पूछा। उसने कुहनी मारकर मुझे चुप करा दिया था। लौटते समय मैंने फिर वही बात छेड़ दी। पहले तो वह टालता रहा, आखिर उसने बता ही दिया। मराठी ब्राह्मण, वह भी पूना के ब्राह्मण, महारों को अपने बर्तन छूने नहीं देते, इसलिए उनके अलग बर्तन रखे जाते हैं। चाय के झूठे कप मिसेज कुलकर्णी उठाने आई थी, लेकिन कांबले का कप कुलकर्णी उठाकर ले गया था। यह सब सुनकर मेरी कनपटियां गर्म हो गई थी, जैसे किसी ने गर्म पारा उड़ेल दिया हो। क्या सभी दलितों के साथ उनका व्यवहार ऐसा ही है? मैंने पाटिल से जानना चाहा था। मेरे गांव में छुआछात का भेदभाव था। उन दिनों देहरादून और उत्तर प्रदेश की स्थिति तो और अधिक खराब थी। बम्बई जैसे महानगर में पढ़े लिखे लोगों में ऐसी स्थिति की कल्पना से ही मेरे भीतर एक गर्म लावे का स्रोत फूटने लगा था। हाँ, ऐसा सभी के साथ है, पाटिल ने साफ गोई से कहा। पाटिल के मन में बाबा साहेब अंबेडकर के प्रति आदर भाव था। दलित आंदोलन के प्रति उनके मन में सहयोग भावना थी। वह स्वर्ण होते हुए भी संकीर्ण नहीं था। मैं अपने मन में उठते बवंडर को पहचान चुका था। यह घटना मुझे अव्यवस्थित कर रही थी। मैंने पाटिल से पूछा था, मेरे बारे में वे जानते हैं? शायद नहीं। वाल्मीकि सरनेम से शायद ब्राह्मण समझते हैं, तभी तो उस रोज़ दीपावली पर स्नान के लिए बुलाया था। पाटिल कुछ कुछ गंभीर होने लगा। तुमने उन्हें बताया नहीं कभी? मैंने उद्विग्नता से पूछा। क्यों बताता, दलित होना क्या अपराध है? पाटिल ने गुस्से में कहा।
कल यदि उन्हें पता चल जाए तो? मैंने शंका व्यक्त की। तो दोषी तुम कैसे हो गए? उन्होंने भी पूछा नहीं तो हम अपने ओर से ढिंढोरा पीटें? हाँ, यदि वे पूछते और तुम झूठ बोलकर उनके दायरे में शामिल हो जाते तब तुम्हारा दोष माना जा सकता था। वह भी झूठ बोलने का, पाटिल ने दृढ़ता से कहा। इस घटना के बाद मैं सहज नहीं हो पाया था। मेरी अपनी बेचैनी मुझे तंग कर रही थी। ऐसे माहौल को मैं सहन नहीं कर पाता हूँ। सब कुछ झूठ लगता है। पाटिल से मेरी बेचैनी छिपी नहीं थी। उसने समझाने की कोशिश की थी। बामनों का पूरा दर्शन ही झूठ और धोखे पर आधारित है। भूल जाओ और मजे करो। ऐसे प्यार और सम्मान का आकांक्षी मैं नहीं हूँ जो झूठ के सहारे मिले। मैं गहरे अंतर्द्वंद से गुजर रहा था उन दिनों। इसी पेशोपेश में कई दिन हो गए थे कुलकर्णी के घर गए हुए। इंतज़ार करके सविता आ गई थी हॉस्टल में। मैं सविता से खुलकर बात करना चाहता था, लेकिन हॉस्टल में ये संभव नहीं था। मैंने सविता से कहा, मुझे तुमसे कुछ बात करनी है, अकेले में। अकेले में? क्या बात है? उसने शरारत से आंख नचाते हुए पूछा। कल शाम को मंदिर चलते हैं, लेकिन आपकी माँ साथ होगी? मैंने शंका जताई। नहीं, मैं अकेली ही आऊँगी, उसने आश्वस्त किया। सविता के लौट जाने के बाद मैंने पाटिल से कहा कि मैं सविता से साफ साफ कह दूंगा। पाटिल ने मुझे रोकना चाहा था, नहीं, यह तमाशा मत करो, बवेला खड़ा हो जाएगा। लेकिन मैंने उस रोज़ तय कर लिया था, बात साफ हो जानी चाहिए, जो भी होगा देखा जाएगा। उन दिनों मुंबई पूना में दलित आंदोलन जोरों पर था। सविता मुझे अंबरनाथ रेलवे स्टेशन पर उपकार रेस्टोरेंट के पास मिल गई थी। उसने सफ़ेद रंग का स्कर्ट ब्लाउज पहन रखा था, जो उसके दूधिया रंग पर खूब फब रहा था। उसकी आंखों में मोहकता भरी हुई थी, चाल में अल्हड़पन था। वह अपनी आदत के अनुसार कुछ न कुछ बोलती ही जा रही थी। मैं सिर्फ हूँ हाँ में जवाब दे रहा था। दरअसल मैं तय नहीं कर पा रहा था कि बात कहाँ से और कैसे शुरू करूँ। अचानक सविता को जैसे कुछ याद आ गया। अरे, मैं तो भूल ही गई थी, आप कुछ बात करने वाले थे। उसने आंखें बड़ी बड़ी करके मेरी ओर देखा। क्षण भर को लगा जैसे मैं कह नहीं पाऊंगा। साहस बटोरते हुए मैंने कहा, तुम्हारे घर उस रोज़ जो प्राध्यापक कांबले आए थे। मेरी बात पूरी भी नहीं हुई थी, सविता ने बात काट दी। वह महार एससी। उसके इस अंदाज से ही मेरी कनपटियां गर्म हो गई थी। हाँ वही, मैंने कटुता से कहा था। आज अचानक उसका ख्याल कैसे आ गया इस वक्त? सविता ने हैरानी से पूछा। उसे चाय अलग बर्तनों में पिलाई थी, मैंने सख्त लहजे में पूछा। हाँ, घर में जितने भी एससी और मुसलमान आते हैं उन सब के लिए अलग बर्तन रखे हुए हैं, सविता ने सहज भाव से कहा। यह भेदभाव तुम्हें सही लगता है? मैंने पूछा। मेरे शब्दों के तीखेपन को उसने महसूस कर लिया था। अरे तुम नाराज़ क्यों होते हो? उन्हें अपने बर्तनों में कैसे खिला सकते हैं? उसने प्रश्न किया।
क्यों नहीं खिला सकते? हॉस्टल में, मेस में तो सब एक साथ खाते हैं, फिर घर में क्या तकलीफ़ है? मैंने तर्क दिया। सविता इस भेदभाव को सही और संस्कृति का हिस्सा मान रही थी। उसके तर्क मुझे उत्तेजित कर रहे थे, फिर भी मैं काफ़ी संयत था उस रोज़। उसका कहना था, एससी अनकल्चर्ड, असभ्य होते हैं, गंदे रहते हैं। मैंने उससे पूछा, तुम ऐसे कितने लोगों को करीब से जानती हो? इस विषय में तुम्हारे व्यक्तिगत अनुभव क्या है? वह चुप हो गई थी। उसका परिचय ऐसे किसी व्यक्ति से नहीं था, फिर भी पारिवारिक पूर्वाग्रह उस पर हावी थे। उसका कहना था, आई माँ बाबा पिता ने बताया, यानी बच्चों को यह सब घरों में सिखाया जाता है कि एससी से घृणा करो। वह चुप हो गई थी। उसकी चंचलता भी गायब थी। कुछ देर हम पुलिया पर चुपचाप बैठे रहे। मैंने उससे पूछा, मेरे बारे में तुम्हारी क्या राय है? आई बाबा तुम्हारी तारीफ़ करते हैं, कहते हैं यूपी वालों के प्रति जो उनकी धारणा थी उससे अलग हो, तुम्हें अच्छा मानते हैं। सविता ने चहकते हुए कहा। मैंने तुम्हारी राय पूछी थी, अच्छे लगते हो। उसने मेरी बाहाँ पर अपने शरीर का भार डाल दिया था। मैंने उसे दूर हटाया और कहा, अच्छा, यदि मैं एससी हूँ तो भी? तुम एससी कैसे हो सकते हो? उसने इठला कर कहा। क्यों, यदि हुआ तो? मैंने जोर दिया। तुम तो ब्राह्मण हो, उसने दृढ़ता से कहा। यह तुमसे किसने कहा? बाबा ने। गलत कहा। मैं एससी हूँ, मैंने पूरी शक्ति से कहा था। मेरे भीतर जैसे कुछ जल रहा था। ऐसा क्यों कहते हो? उसने गुस्सा दिखाया। मैं सच कह रहा हूँ, तुमसे झूठ नहीं बोलूँगा। न मैंने कभी कहा कि मैं ब्राह्मण हूँ। मैंने उसे समझाना चाहा। वह आश्चर्य से मेरा मुंह ताक रही थी। उसे लग रहा था जैसे मैं मजाक कर रहा हूँ। मैंने साफ शब्दों में कह दिया था कि मैंने उत्तर प्रदेश के चूड़ा परिवार में जन्म लिया है। सविता गंभीर हो गई थी। उसकी आंखें छलछला आई। उसने रुआंसी होकर कहा, झूठ बोल रहे हो ना? नहीं सभी, ये सच है जो तुम्हें जान लेना चाहिए। मैंने उसे यकीन दिलाया था। वह रोने लगी थी। मेरा ऐसी होना जैसे कोई अपराध था। वह काफ़ी देर सुबकती रही। हमारे बीच अचानक फासला बढ़ गया था। हजारों साल की नफरत हमारे दिलों में भर गई थी। एक झूठ को हमने संस्कृति मान लिया था। हम लोग वापसी में लगभग चुप थे, लेकिन भीतर के कोलाहल में डूबे हुए। मैं उस वक्त तनाव मुक्त हो चुका था, जैसे मेरे मन से कोई भारी बोझ हट गया था। स्टेशन के पास रेलवे लाइन पार करते हुए मैंने सविता से कहा, यह आखिरी मुलाकात है। क्यों, घर नहीं आओगे? उसने हैरानी से पूछा था। नहीं, अब मैं नहीं आ पाऊँगा। वह चलते चलते रुक गई थी। बोली, घर आओ या ना आओ, लेकिन यदि यह सच है तो बाबा से मत कहना। वह फिर रुआसी हो गई थी। उसका गला भर्रा गया था। लेकिन क्यों, मैंने जानना चाहा था।
नहीं कहोगे, वादा करो। सविता की आंखों में अजीब सी याचना थी। उसके बाद हम कभी नहीं मिले। कुछ दिन बाद अंबरनाथ से मेरा तबादला हो गया था, चंद्रधर, महाराष्ट्र के लिए। मैं उन लोगों से बिना मिले ही चला आया था। अचानक तमाम सूत्र टूट गए थे। प्रशिक्षण के बाद आर्डिनेंस फैक्ट्री चांदा चंद्रपुर में नियुक्ति हो गई थी। आर्डिनेंस फैक्ट्री चंद्रपुर महाराष्ट्र में मेरी नियुक्ति हो गई थी। शुरू के दिनों में दिनेश वाजपेयी और आनंद शर्मा के साथ रहा था। बाद में मुझे हॉस्टल का एक कमरा मिल गया था, जो मुझे जयकिशन जायसवाल के साथ शेयर करना था। शुरू शुरू में जायसवाल ने जो हिचकिचाहट दिखाई थी, वह धीरे धीरे समाप्त हो गई थी। काफ़ी दिनों तक हम लोग साथ साथ रहे थे। फैक्ट्री के जीवन को समझने और तालमेल बैठाने में मुझे समय लगा था। ड्यूटी के बाद का समय अध्ययन में ही बीतता था। रंगमंच और साहित्य का यहाँ अच्छा माहौल था। लेकिन ज़्यादातर लोग पारंपरिक ढंग से सोचने वाले थे। चंद्रपुर में हिंदी और उर्दू के कई कवि, लेखक, कथाकार थे, जिनसे मेरा संपर्क बढ़ रहा था। पिताजी का पत्र आया था। वे जल्दी ही मेरी शादी करना चाहते थे। जसवीर ने कोई लड़की तय कर दी थी, लेकिन मैं लगातार इनकार कर रहा था। अभी मैं ठीक से व्यवस्थित भी नहीं था, लेकिन पिताजी बार बार लिख रहे थे। मैं अपने आप को अनेक कंटीले झाड़ झंखाड़ों में घिरा महसूस करने लगा था। आखिर तंग आकर मैंने जसबीर की तय की हुई लड़की के लिए इनकार कर दिया था और स्वर्णलता भाभी की छोटी बहन चंद्र से शादी कर ली थी 17 दिसंबर 1973 को। सन 1974 में कुछ साथियों के साथ मिलकर मैंने मेघदूत नाट्य संस्था की स्थापना की थी। कुछ ही दिनों में ये संस्था नागपुर के आसपास अपनी प्रतिबद्धता के लिए पहचानी जाने लगी थी। मंचन प्रदर्शनों के साथ नुक्कड़ नाटकों के द्वारा समसामयिक समस्याओं से जनमानस को परिचित कराने की एक मुहिम शुरू हो चुकी थी। नवयुवकों की एक जुझारू टीम पूरे समर्पण के साथ जुट गई थी। देश में जेपी आंदोलन की गूंज थी। उन्हीं दिनों मैंने तुकबंदियां छोड़कर कुछ सार्थक कविताएं लिखी थी। नव भारत, युग धर्म, नई दुनिया आदि के माध्यम से एक कवि के रूप में मुझे लोग जानने लगे थे। चंद्रपुर के एक साप्ताहिक जनप्रतिनिधि में एक स्तंभ भी शुरू किया था। चंद्रपुर में रहते हुए ही मैंने दलित आंदोलन की ऊर्जा अपने भीतर संजोई थी।
दलित चेतना की अद्भुत तेजस्विता के दर्शन मैंने इसी क्षेत्र में किए थे। अपने आप को इस आंदोलन के साथ जोड़ने में मुझे जो आत्मसंतुष्टि मिली, वह एक अनोखा अनुभव था। जैसे जैसे मैं इस आंदोलन का हिस्सा बन रहा था वैसे वैसे मेरे कई मित्र मुझसे दूर हो रहे थे। उनकी दृष्टि में मैं रास्ते से भटक रहा था और अपनी प्रतिभा और रचनात्मकता का विनाश कर रहा था। बुद्ध के मानवीय स्वतंत्रता के विचार ने मुझे प्रभावित किया था। परिवर्तित समष्टि में कुछ भी अपरिवर्तनीय नहीं है। मानव ही सर्वोपरि है। करुणा और प्रज्ञा व्यक्ति को उच्चता की ओर ले जाती है। नागपुर की दीक्षा भूमि दलितों का तीर्थ है, जहां मैं भदंत आनंद कौशल्यायन जी से मिला था। बौद्ध धर्म के प्रति मेरी शंकाओं का तर्कपूर्ण समाधान कौशल्यायन जी ने किया था। नागपुर में भी भाऊ समर्थ से भी उनके निवास पर भेंट हुई थी। वे एक सहज और सरल व्यक्ति थे, कवि, चित्रकार और एक सच्चे इंसान। जब भी मिले खुलकर मिले। मुलाकातें बहुत कम हुई थी, लेकिन चिरस्मरणीय। पिताजी का पत्र आया था, माँ बीमार है, जल्दी आ जाओ। पत्र मिलते ही मैं निकल पड़ा था। रास्ते भर माँ का ख्याल जहन में घूम रहा था, पता नहीं कैसी होंगी। बस अड्डे पर उतरते ही घर पहुंचने की जल्दी थी। माँ को स्वस्थ देखकर मैंने राहत की सांस ली थी। मैंने माँ से पूछा, बीमार थी? माँ ने मेरा सिर सहलाते हुए कहा, बीमारी की बात सुन के तो तू आ गया। ऐसी भी क्या बात हो गई जो इस तरह बुलाया? मैंने अपने भीतर का गुस्सा दबाकर पूछा। तेरे भाई ने रिश्ता पक्का कर दिया है, ईब तू ब्याह कर ले। मारी आंख कब बंद हो जाएगी कौन जाने है। माँ ने मुझे समझाने की कोशिश की थी। मैं खामोशी से माँ की तमाम बातें सुन रहा था, लेकिन मेरे मन में एक हलचल शुरू हो गई थी। जसबीर ने मेरा रिश्ता पक्का कर दिया था, बगैर मेरी इच्छा अनिच्छा जाने। पिताजी भी जसबीर की बात का समर्थन कर रहे थे। उन्होंने मेरे इर्द गिर्द एक घेराबंदी कर दी थी। मेरा कोई भी तर्क या इनकार वे सुनने को तैयार नहीं थे। देहरादून जाने के बाद मुझे पता चला था कि इस रिश्ते के पीछे मेरे मामा का हाथ था। वे मेरे गले किसी ऐसी लड़की को बांध देना चाहते थे कि मैं उनके शिकंजे से बाहर ना निकल सकूं। जसबीर को गांव में ही छोड़कर मैं अचानक देहरादून आ गया था। मैंने सुरजन से पूछा, तुमने लड़की देखी है? उसने साफ इनकार कर दिया था कि उसे इस विषय में मत घसीटो। उसने ना हाँ की थी ना ना, बस एक तटस्थ भाव अपना लिया था। स्वर्णलता भाभी भी टाल गई थी। उन दोनों के रुख ने मुझे परेशान कर दिया था।
हेमलाल का सुरजन के घर आना जाना अभी बना हुआ था, बल्कि मेरे बाहर जाने के बाद से वह सुरजन से काफ़ी घनिष्ठता बना चुका था। हेमलाल ने ही मेरे मन में उस रिश्ते के लिए शंकाएँ पैदा कर दी थी। उसे वहाँ रचे जा रहे षड्यंत्र की जानकारी थी। शुरू में तो उसने कुछ नहीं बताया था, लेकिन काफ़ी जद्दोजहद के बाद उसने मामा के षड्यंत्र की जानकारी दी थी। मैं हताश और उद्विग्न हो गया था। गांव लौटकर मैंने जसबीर से सिर्फ इतना ही कहा था, मैं लड़की देखना चाहता हूँ। उन दिनों हमारे समाज में लड़की दिखाने का रिवाज नहीं था। बुजुर्ग ही सब तय कर देते थे, जिसे लड़का लड़की मान लेते थे। घर का भी कोई व्यक्ति लड़की नहीं देखता था, इसे बुरा माना जाता था। मध्यस्थता करने वाले पर विश्वास किया जाता था। कई बार इस विश्वास ने भयंकर हादसों को जन्म दिया। मेरे फैसले ने धमाके का काम किया था। सभी मुझे फटी फटी आंखों से देख रहे थे। काफ़ी गर्मा गर्मी के पश्चात जसबीर मान गया था। मुझे लेकर वह देहरादून चल दिया। उन दिनों लड़की अपने मामा के घर रह रही थी। जैसे ही हम देहरादून पहुँचे, पता चला लड़की अपनी माँ के पास मुजफ्फरनगर चली गई है। जसबीर मुझे लेकर मुजफ्फरनगर पहुंचा। वहां जाकर पता चला लड़की देहरादून है। दरअसल लड़की न दिखाने का यह बहाना था। मैं एक अजीब सी उलझन में फंस गया था। बेहद अकेला, घर परिवार से लेकर बाहर तक कोई ऐसा नहीं था जिसके सामने मन की गांठें खोल सकूं। स्वर्णलता भाभी थी, वह भी ऐन वक्त पर कन्नी काट गई थी। ऐसी ही मनस्थिति में मैं चंद्रपुर लौट गया था। काफ़ी दिन उदास रहा। इस बीच जसवीर की ओर से कई पत्र आ चुके थे। वह बार बार यही लिख रहा था कि मैं उनकी इज्जत को नीलाम कर रहा हूँ। जाति बिरादरी के नियम हैं, उसे कैसे छोड़ दें। पढ़ाई लिखाई का यह तो मतलब नहीं है कि मनमानी करो। जसवीर की हर एक चिट्ठी मुझे गहरी चोट पहुंचा रही थी। मैं शादी से पहले कुछ बन जाना चाहता था, लेकिन ये लोग हाथ धोकर पीछे पड़ गए थे। ऐसे ही क्षणों मैंने इस प्रकरण को ख़त्म कर लेने का फैसला कर लिया था। मैं सीधे देहरादून पहुंचा था। जसबीर मुझे आया देखकर चौंका था। जसबीर ने उस लड़की की माँ से, जो उन दिनों वहीं थी, मुझे मिलाया था। वे मुझे सीधी सादी महिला लगी थी। मुझे देखकर वे खुश भी हुई। उनसे मिलकर मैं और दुविधा में फंस गया था। जसबीर से फिर एक बार लड़की दिखाने की बात मैंने उठाई। जसबीर ने कहा, तुझे मेरे पे विश्वास नहीं है? माँ से तो मिला है, और क्या चाहिए? माँ से नहीं, मुझे लड़की से शादी करनी है। मैं उत्तेजित हो गया था।
तीन दिन तक जसबीर और मेरे बीच चुप्पी छाई रही। चौथे दिन मैं स्वर्णलता भाभी की बहन चंद्रकला उर्फ चंदर उर्फ चंदा से मिला। मैंने तमाम हालात उसके सामने रखकर अपने मन की बात भी कह दी। मुझसे शादी करोगी? चंदा तब इंटर में पढ़ रही थी। उसने चौंक कर मेरी ओर देखा, आश्चर्य से पूछा, क्या कह रहे हो? सोचकर जवाब दे देना, मैंने इत्मीनान से कहा और उठकर चल दिया। अगले रोज चंदा अपनी दीदी के घर आ गई। उस समय सीमा, राजीव, विनीता एकदम छोटे थे। विनीता तो गोद में ही थी। चंदा ने धीमे से पूछा, तुम मजाक तो नहीं कर रहे हो? मैंने कहा, बिल्कुल नहीं। तुम्हारे भाई माँ बाप मानेंगे? चंदा ने शंका जताई। वह मुझ पर छोड़ दो, मैंने धैर्य से कहा। अगले रोज मैं गांव चला गया था। पिताजी से बात की। थोड़े बहुत विरोध के बाद वे मान गए थे। उन्होंने एक शर्त रखी, देवता के लिए सुअर की पूजा शादी से पहले जरूरी है। मैंने साफ इनकार कर दिया था, मैं किसी देवता की पूजा में विश्वास नहीं करता। पिताजी नाराज हो गए थे। मेरा अविश्वास उनकी आस्था पर चोट था, जिसके लिए वे मुझे माफ़ करने को तैयार नहीं थे। अभी तक शायद मेरे पूजा पाठ में शामिल ना होने को मेरा बचपना मानकर कुछ विशेष जोर नहीं डालते थे, लेकिन शादी विवाह जैसे मौके पर भी मेरा विरोध देखकर वे क्रोधित हो उठे थे। यह नाराजगी अंत तक रही। इस बात के लिए मैं कतई तैयार नहीं था। चंदा से मेरी शादी हो गई। विरोध और इनकार के बीच भी पिताजी ने चंदा को स्वीकार किया था, लेकिन मामा खफा थे। जसबीर भी मामा के साथ था। सुरजन इसलिए नाराज था कि मैं उसकी साली से शादी कर रहा हूँ। यह शादी तोड़ने में हेमलाल को एक मोहरे की तरह मामा ने इस्तेमाल किया था, जिसमें हेमलाल सफल नहीं हुआ। हाँ, हमारे बीच दोस्ती के सूत्र टूटकर बिखर गए थे। मुझे दुख था, मैंने एक अच्छे मित्र को खो दिया था। शादी के बाद चंदा को साथ ले जाना था चंद्रपुर, लेकिन सबसे बड़ी समस्या थी मकान की। सरकारी कॉलोनी में मुझे तब तक मकान नहीं मिला था। हॉस्टल में रहता था। जय किशन जायसवाल मेरा रूम पार्टनर था। मैंने चंद्रपुर में अपने मित्र अजय सिन्हा को पत्र लिखा। काफ़ी दिन पहले मैं उनके साथ रहा था। उसने उत्तर दिया था, पत्नी को साथ लेकर आ जाओ, इंतजाम हो जाएगा। दिल्ली में सुकन सिंह था, आर के पुरम में रहता था। इंटर तक त्यागी इंटर कॉलेज में साथ पढ़े थे।
काफ़ी भटकाव के बाद उसे सर्वे ऑफ इंडिया में नौकरी मिल गई थी। उसने दक्षिण एक्सप्रेस में चंद्रपुर के लिए बर्थ पहले ही हमारे लिए बुक करा दी थी। मैंने अजय सिन्हा और अपने कार्यालय के साथी सूरज खरतड़ को चंद्रपुर पहुँचने का तार दिया था। रात दस बजे गाड़ी चंद्रपुर स्टेशन पर पहुँची तो वहाँ कोई नहीं आया था। उम्मीद थी वे फैक्ट्री की गाड़ी लेकर आ जाएँगे। दस बजे आर्डिनेंस फैक्ट्री एस्टेट जाने के लिए बस का मिलना भी मुश्किल था। वैसे भी हमारे साथ घर गृहस्थी का काफ़ी सामान था। वह रात हमने चंद्रपुर रेलवे स्टेशन के रिटायरिंग रूम में ही गुजारी थी। स्टेशन मास्टर ने स्वयं ताला खोलकर हमें आराम करने के लिए कहा था। स्टेशन पर ज़्यादा भीड़ भाड़ भी नहीं थी, इक्का दुक्का यात्री ही इधर उधर पसरे थे। सुबह की पहली बस पकड़कर हम आर्डिनेंस फैक्ट्री एस्टेट आ गए थे। सामान हॉस्टल में छोड़कर मैं और चंदा सूरज खरतड़ के क्वार्टर पर पहुँच गए थे। सूरज खरतड़ तब तक ऑफिस जा चुका था। चंदा को वहीं सुशीला भाभी श्रीमती खरतड़ के पास छोड़कर मैं भी उसी रोज़ दफ्तर चला गया था। मेरी छुट्टियाँ भी ख़त्म हो गई थी। सूरज खरतड़ को जब ये पता चला कि मैं चंदा को उनके घर छोड़कर आया हूँ तो वह खुश हुआ था। खरतड़ से मेरे संबंध काफ़ी घनिष्ठ थे। वह बल्लारशाह चंद्रपुर के पास का रहने वाला था। एक प्यारा इंसान जिसके व्यवहार में एक खुलापन था, जो मुझे हमेशा आकर्षित करता था। एक रात हम सूरज खरतड़ के ही क्वार्टर पे रुके थे। अगले रोज अजय सिन्हा के क्वार्टर में जाना था। वह उस शाम को चंदा से मिलने भी आया था। सूरज खरतड़ और सुशीला भाभी ने चंदा का स्वागत बहुत ही अपनेपन से किया था। अजय के क्वार्टर में जाने से पहले चंदा ने एक नई साड़ी अपने बॉक्स से निकालकर सुशीला भाभी को बहुत ही आदर से दी थी, लेकिन सुशीला भाभी ने वह साड़ी लेने से इनकार कर दिया था। मैं उनका आदर करता था। चंदा ने भी आदरपूर्वक ही साड़ी उन्हें देना चाहिए थी, लेकिन उनके इनकार ने जैसे क्षण भर में सब कुछ तोड़कर बिखेर दिया था। चंदा ने आश्चर्य से मेरी ओर देखा। मैंने विनम्रता से कहा, भाभी जी, यदि ये साड़ी पसंद नहीं है तो दूसरी ले लीजिए। लेकिन वे दूसरे कमरे में जाकर बैठ गई थी, कोई बात भी नहीं कर रही थी। मैंने सूरज से पूछा, उसने भी कोई विशेष उत्तर न देकर सिर्फ इतना ही कहा, नहीं लेती है तो न ले, तुम जी छोटा ना करो, खुशी खुशी अपनी गृहस्थी चलाओ, हमें खुशी होगी। उस क्षण मेरी आँखें तरल हो आई थी। हम लोग अजय के फ्लैट में आ गए थे। सूरज खरतड़ स्वयं हमें छोड़ने आया था, लेकिन सुशीला भाभी के व्यवहार से सभी का मन उखड़ा हुआ था। मैंने सुशीला भाभी से सहज व्यवहार रखने की कोशिश की, लेकिन वे न जाने चंदा की किस बात से खपा हुई, आज तक पता नहीं चला।
सूरज खरतड़ अक्सर अपने बेटे अप्रतिम के साथ चंदा से मिलने आता था, लेकिन हम लोगों का उनके घर जाना कम हो गया था। अजय सिन्हा ने अपना फ्लैट हमें दे दिया था। स्वयं वह आनंद शर्मा के साथ रहने लगा था। आनंद की पत्नी उन दिनों प्रसूति के लिए अपने मायके गई हुई थी। उसी सप्ताह अजय की शादी की तारीख भी तय हो गई थी। उसे अपने घर बनारस जाना था। उसकी शादी की खबर ने जहाँ एक खुशी दी थी, वहीं एक दुख भी था। मुझे उसका फ्लैट खाली करना पड़ेगा। लेकिन अजय ने जाते जाते कहा था, वाल्मीकि चिंता मत करना, यदि इस बीच तुम्हें मकान ना मिला तो हम एक साथ रहेंगे। एक कमरे में तुम रहना, एक में हम। रसोई सांझी बन जाया करेगी। उसकी ये आत्मीयता देखकर मेरा मन हल्का हो गया था। काफ़ी भागदौड़ के बाद मुझे मकान मिल गया था। वह भी दो कमरों वाला ही फ्लैट था जो मेरे नाम पर आवंटित हुआ था। इकतीस C type two sector five Ajay Sinha के फ्लैट के नज़दीकी था। हम अगले ही सप्ताह में अपने फ्लैट में चले गए थे। अजय भी शादी के बाद सीधा हमारे फ्लैट में आया था। कई दिन वे हमारे ही साथ रहे थे। सचमुच कितने अच्छे दिन थे वे। अजय और मेरे बीच एक ऐसा रिश्ता बन गया था जिसकी मिठास अभी तक मेरी स्मृतियों में रची बसी है। मिसेस सिन्हा भी बेहद शालीन और स्नेह से भरी हुई घरेलू महिला थी। जीवन में कई उतार चढ़ाव आए, लेकिन उन दोनों के प्रति मेरे मन में हमेशा एक जैसा भाव रहा, जहां कोई मैल नहीं था। इन्हीं दिनों दलितों के बीच सामाजिक कार्य करने की कई योजनाओं को साकार रूप भी दिया था। महाराष्ट्र में डॉक्टर अंबेडकर और ज्योतिबा फूले ने जो भूमि तैयार की थी, उससे लाखों कार्यकर्ता ऊर्जा पाकर सामाजिक जीवन में उतर पड़े थे। इस वैचारिक आंदोलन ने मेरी रचनाओं को एक अलग आयाम दिया था। चंद्रपुर से हिमझरना नाम की एक पत्रिका भी शुरू हुई थी। संपादक थे जगदीश राही। कई अंक इस पत्रिका के निकले, लेकिन ये अचानक बंद हो गई थी। राही मेरे अच्छे मित्र थे, गीतकार भी बहुत ही अच्छे थे, लेकिन उनके साथ कुछ ऐसा घटा कि कोयला खदान की नौकरी से उन्हें हाथ धोना पड़ा। नौकरी गई तो पत्रिका भी बंद हो गई थी और एक दिन सब कुछ समेटकर जगदीश राही ने चंद्रपुर छोड़ दिया था। याद रह गए थे वे कुछ पल जब उनके मधुर गीतों के बीच चंद्रपुर से हिंदी की इस विशिष्ट पत्रिका की योजना बनी थी। साथ काम किया था, रात रात भर जागकर पत्रिका के प्रूफ पड़े थे। भीषण गर्मी से झुलसते इस शहर में हिम झरना की कल्पना सचमुच राही जैसे जीवन से भरे लोग ही कर सकते थे।
मराठी कवि लोकनाथ यशवंत भी उन्हीं दिनों चंद्रपुर वापस आ गए थे। आर्डिनेंस फैक्ट्री कॉलोनी में आते थे। कई कार्यक्रमों में साथ ही जाते थे। सब कुछ संकोची स्वभाव के थे, लेकिन गंभीर और वैचारिक प्रतिबद्धता से भरपूर। चंद्रपुर में रहते हुए इन सभी के कारण मुझे कभी परायापन महसूस नहीं हुआ था, बल्कि अमरनाथ वर्मा ने तो मित्रता के बीच एक रिश्ता भी कायम कर लिया था। वे चंदा के बड़े भाई बन गए थे और मुझे अक्सर जीजाजी कहकर ही बुलाते थे। बेहद प्यारे थे वे सभी। पद्मा भाभी ने जो स्नेह मुझे और चंदा को दिया था, वह हमारे जीवन की ना खत्म होने वाली पूंजी है। चंद्रपुर ने मुझे कई ऐसे मित्र दिए थे जो अपनों से ज़्यादा आत्मीय हैं, जिनके बगैर मेरा व्यक्तित्व अधूरा ही रहता, जिनके स्नेह और विश्वास ने हमेशा हौसला दिया, आगे बढ़ने की प्रेरणा दी। वर्ष 1978 में दलित पेंथर ने मराठवाड़ा विश्वविद्यालय का नाम बदलकर डॉक्टर अंबेडकर विश्वविद्यालय कर देने के लिए एक विशाल जुलूस बम्बई में निकाला था, जिसमें संपूर्ण महाराष्ट्र से दलित पैंथर कार्यकर्ता मुंबई विधानसभा के सामने एकत्र हुए थे। विधानसभा में नामांतर का प्रस्ताव पारित हो गया था, लेकिन सवर्णों ने बहुत बड़े पैमाने पर इस प्रस्ताव का विरोध किया था। जगह जगह तोड़फोड़, दंगे शुरू हो गए थे। अहमदपुर, औरंगाबाद, नागपुर, सोलापुर, मुंबई, नासिक, अमरावती आदि में स्थिति तनावपूर्ण थी। मराठवाड़ा में दंगों का प्रभाव कुछ ज़्यादा ही था। दलित बस्तियाँ फूंकी जा रही थी। सैकड़ों लोग मारे जा चुके थे। अखबारों में छपी खबरें दिल दहला रही थी। दलितों ने नामांतर को अपनी अस्मिता का प्रश्न बना लिया था। नागपुर में आगजनी की घटनाएँ हुई थी। चंद्रपुर में भी जुलूस निकला था। महाराष्ट्र सरकार ने नामांतर का फैसला वापस ले लिया था। दलितों को सरकार के इस फैसले से निराशा हुई थी, लेकिन उन्होंने हिम्मत नहीं हारी थी। वे लगातार नामांतर आंदोलन को बढ़ा रहे थे। उन्होंने अपनी पूरी ऊर्जा इस आंदोलन में झोंक दी थी। बाबूराव जगताप, जोगेंद्र कवाड़े के प्रेरणादायी नेतृत्व और ओजस्वी भाषण दलितों में हौसला जगा रहे थे। हजारों वर्षों की घृणा एक बार फिर अपने मूल स्वरूप में दिखाई पड़ने लगी थी। इस आंदोलन को मैंने बेहद करीब से देखा था। मेरा रोम रोम आंदोलन को महसूस कर रहा था। भारतीय समाज की क्रूर व्यवस्था व्यक्ति की योग्यता को नकार रही थी। उनकी दृष्टि में डॉक्टर अंबेडकर जन्मना महार थे, भले ही उनकी विद्वत्ता आकाश जितनी ऊंचाई पा जाए। डॉक्टर अंबेडकर ने अपने जीवन काल में दलित अस्मिता की जो लड़ाई लड़ी थी, वह एक ऐसा संघर्ष था जिसने दलितों में आत्मविश्वास जगाया था।
डॉक्टर अंबेडकर ने राजनीतिक सत्ता के लिए रिपब्लिकन पार्टी का गठन किया था, लेकिन उनके महापरिनिर्वाण के बाद रिपब्लिकन पार्टी अनेक गुटों में बट गई थी। प्रत्येक नेता स्वयं को बाबा साहेब का वारिस मानकर अध्यक्ष बनने की होड़ में शामिल था, जिसका परिणाम यह हुआ कि एक एक नेता की एक एक पार्टी बन गई थी। महाराष्ट्र में दलित आंदोलन को एक नया रूप दिया था दलित पैंथर ने। दलित पैंथर में नेता और कार्यकर्ता मार्क्सवादी और अंबेडकरवादी विचारधारा को जोड़कर एक नया प्रयोग कर रहे थे, जिसकी चमक में समूचा महाराष्ट्र एक बार फिर दलित आंदोलन के उत्कर्ष को देख रहा था। लेकिन यह प्रयोग बुरी तरह असफल रहा था। लेकिन दलित पैंथर में जो साहित्यकार सक्रिय थे, उन्होंने मराठी दलित साहित्य को नए तेवर दिए थे। पारंपरिक साहित्य की तुलना में यह साहित्य अधिक जीवंत और प्रगतिशील था, सही अर्थों में आधुनिक भी। उन्हीं दिनों गुजरात में आरक्षण विरोध ने उग्र रूप धारण कर लिया था। ग्रामीण क्षेत्रों में आरक्षण विरोधियों ने बेइंतहा जुल्म ढाए थे। चारों ओर हिंसा का तांडव था। गांधीनगर, बड़ौदा आदि नगरों में गांधी की मूर्तियों के नीचे खड़े होकर आरक्षण विरोधी दलितों के प्रति घृणा फैला रहे थे, जिसका प्रभाव महाराष्ट्र में भी दिखाई पड़ने लगा था। सरकारी अर्ध सरकारी कार्यालयों में दलित अधिकारियों, कर्मचारियों को प्रताड़ित किए जाने की घटनाएं बढ़ने लगी थी। स्वर्णों ने शोषित कर्मचारी संघ जैसे छद्म संगठन बनाए थे, जो सुनियोजित ढंग से दलितों के विरुद्ध साजिशें कर रहे थे। चारों ओर निराशा और भय का वातावरण था। दलित कर्मचारी ही नहीं, अधिकारी भी भयभीत थे। उनका कोई ऐसा संगठन भी नहीं था। पारस्परिक संवादहीनता होने के कारण वे अकेले अकेले अपनी समस्याओं में उलझे थे। एकजुटता की कमी के कारण उनका आत्मविश्वास डगमगाने लगा था। शोषित संघ पोस्टरों, पर्चों के द्वारा दलितों में हीन भावना भर रहे थे। ऐसा ही एक पर्चा ऑर्डिनेंस फैक्ट्री चंद्रपुर में भी वितरित हुआ था, जिसने तनाव पैदा कर दिया था। ऊपर से सब शांत दिखाई पड़ रहा था, लेकिन अंदर ही अंदर जैसे कुछ पक रहा था। ऐसे दिनों में चुप्पी का अर्थ है अपने अस्तित्व को मिटा लेना। फैक्ट्री गेट के पास एक विशाल सभा का आयोजन किया गया था, जिसमें केंद्रीय विद्यालय के प्रिंसिपल श्री गोंडाने, पीसी कांबले, अधिकारी तथा अनेक संगठनों के हजारों कार्यकर्ताओं ने भाग लिया था। उस सभा में सभी ने एक मत से स्वर्णों के द्वारा चलाए जा रहे षड्यंत्र का जवाब देने का प्रस्ताव पारित किया था।
अगले रोज पर्चे बांटे गए थे, जिसका प्रभाव तत्काल दिखाई दिया था। शोषित संघ के पर्चे पर प्रशासन निष्क्रिय था, लेकिन दलितों का पर्चा वितरित होते ही प्रशासन सक्रिय हो गया था। दलित प्रतिनिधियों को बुलाकर पूछताछ होने लगी थी। काफ़ी बहस और जद्दोजहद के बाद प्रशासन ने दलितों के विरुद्ध होने वाले प्रचार को रोकने का आश्वासन दिया था। उन दिनों सुमठाना गांव हमारी गतिविधियों का केंद्र था। सभी बैठकें वहीं होती थी। शोषित संघ से निपटने की रणनीति तैयार हुई थी ताकि दलित कर्मचारियों का मनोबल टूटने से बचाया जा सके। इन हालात में परस्पर सौहार्द लगभग खत्म हो गया था। सांप्रदायिक एवं जातिवादी ताकतें अपने षड्यंत्रों में सफल हो गई थी। वे कर्मचारियों के बीच घृणा के बीज बो चुके थे, जिसे मजदूर एकता जिंदाबाद के नारे लगाने वाले संगठन भी रोक नहीं पाए थे। दलितों, गैर दलितों के बीच यह घृणा की खाई लगातार बढ़ी है, जिसे पाटने का इरादा कहीं दिखाई नहीं पड़ा। जब दलित अपनी अस्मिता के लिए उठकर खड़ा होता है तो उस पर जातिवादी होने का आरोप लगा दिया जाता है। यह आरोप लगाने वाले वे लोग होते हैं जो जातिवाद के कट्टर समर्थक हैं। यह एक चाल है परंपरावादियों और यथास्थिति बनाए रखने वालों की, जो दलितों के प्रति हमेशा शंकाग्रस्त होते हैं। महाराष्ट्र की शहरी और ग्रामीण दोनों जगह दलित बस्तियों की दशा देखकर मन अवसाद से भर जाता था। महार बस्तियों में डॉक्टर अंबेडकर ने जो चेतना जगाई थी, उसके परिणाम स्वरूप महारों में शिक्षा का प्रसार हुआ था, लेकिन मांग, मेहतर आदि शिक्षा से दूर थे। दलित कार्यकर्ताओं में जुझारूपन था। उनका संघर्ष और संकल्प देखकर उम्मीद जगती थी, लेकिन कार्यकर्ताओं में भी पारंपरिक जाति भेद की भावना थी। महार, मांग, चमार और मेहतर के भेद वे भले ही बाह्य रूप से भुलाने की बात कर रहे थे, लेकिन आंतरिक रूप में वे स्वयं इन भावनाओं में जकड़े हुए थे। ऐसे पलों में मेरा मन टूटा जाता था। मेहतर बस्तियों में जाने के समय उनकी हिचकिचाहट साफ दिखाई पड़ती थी। अंबेडकर जयंती कार्यक्रमों में भी महार ही अधिक दिखाई पड़ते थे। बाबा साहब भीमराव अंबेडकर ने बौद्ध धर्म की दीक्षा ली थी। महार भी उनके साथ बौद्ध हो गए थे, लेकिन ऐसे अनेक परिवार थे जो बौद्ध होकर भी हिंदू देवी देवताओं में उलझे थे। मेहतर बस्तियों में बाबा साहेब का संदेश पहुंचा ही नहीं था। जो पहुंचा था वह भी जाति के साथ। जब भी किसी मेहतर वाल्मीकि से बात होती तो वह चौंक कर मेरी ओर देखता। बाबा साहेब के लिए उनके मन में आदर था, लेकिन आंदोलन के कार्यकर्ता और नेता उनके मन में विश्वास पैदा नहीं कर पाए थे।
वे मेहतर थे, समाज में सबसे नीचे। ये भावना उन्हें आंदोलन में जुड़ने से रोकती थी। वे दलित नेतृत्व को संदेह की दृष्टि से देखते थे। दलित आंदोलन के इस अंतर्विरोध ने उसे कमज़ोर किया है, जिसका प्रभाव राजनीतिक स्तर पर भी दिखाई पड़ता है। महाराष्ट्र में मेहतर और उत्तर प्रदेश के चूहड़ा वाल्मीकि में कोई अंतर नहीं था, बस भाषा को छोड़कर। शेष तमाम चीज़ें एक सी हैं। वे भी सुअर पालते हैं, वैसे ही देवी देवताओं की पूजा में सुअर चढ़ाते हैं, शराब अर्पित करते हैं, रीति रिवाज भी एक ही जैसे हैं। दलितों में एक ऐसा भी तबका था जिसमें डॉक्टर अंबेडकर का विचार नहीं पहुँचा था। उसकी हीन भावना सदियों का संताप थी। वह अधिक भयभीत थी, इसलिए अपनी पहचान को छिपाकर रखना उनकी मजबूरी थी। कई लोग ऐसे थे जो दलित थे, लेकिन सवर्णों की कृपा दृष्टि पाने के लिए दलितों से दूर भागते थे, उनके खिलाफ काम करते थे, उनकी गतिविधियों की सूचनाएँ स्वर्ण लोगों तक पहुंचाते थे। आर्डिनेंस फैक्ट्री चंद्रपुर कॉलोनी में अंबेडकर जयंती धूमधाम से मनाई जाती थी। मैं उसमें बढ़ चढ़कर भागीदारी करता था। कविता, गोष्ठियाँ, परिचर्चाएँ, पोस्टर, पेंटिंग्स, प्रदर्शनी, नाटक, नुक्कड़ नाटक करते थे। हमारी संस्था मेघदूत नाट्य संस्था के स्वर्ण सदस्य ऐसे दिनों में जरूरी कामों में उलझ जाते थे। अंबेडकर जयंती के कार्यक्रमों के दौरान वे गायब हो जाते थे। गणेश चतुर्थी, शिवाजी जयंती, जन्माष्टमी और रामनवमी पर ही वे ऊर्जावान होकर मेघदूत नाट्य संस्था के प्रदर्शनों को सफल बनाने की कोशिश करते थे। यह स्थिति अक्सर हमारे बीच के मतभेदों को उभारती थी। मेरी कोशिशें रहती थी कि हम सब इन विसंगतियों पर चर्चा करें, लेकिन सामने बैठकर बात करने से वे कतराते थे, पीठ पीछे बातें बनाते, अंबेडकर के लिए अपशब्द कहते। मेरा खून खोलने लगता। अंत यही हुआ, मैंने इन धार्मिक उत्सवों का बहिष्कार किया। ऐसे रंगकर्मी ढूंढे जो परिवर्तन के आकांक्षी थे। कई दलित नाटकों का मंचन किया। ऐसा ही एक नाटक था मुंबई नगरी, दया पवार का लिखा हुआ। नागपुर विश्वविद्यालय का एक अधिवेशन चंद्रपुर में हुआ था। मेघदूत नाट्य संस्था के नाटक का मंचन हुआ था। कई बुद्धिजीवियों, लेखकों, प्राध्यापकों ने इस प्रस्तुति पर सार्थक टिप्पणियां की थी।
गांव से चिट्ठी आई थी, माँ बीमार है। मैं और चंदा गांव गए थे। एक सप्ताह रुके थे। माँ ठीक हो रही थी, लेकिन सूख कर कांटा हो गई थी। माँ को इस हालत में देखकर मैं अपने आप को कमज़ोर पाने लगा था। कहीं जैसे सब कुछ बिखर रहा था, सब कुछ जैसे मुट्ठी से रेत की तरह फिसल रहा था। चंद्रपुर आने के एक सप्ताह बाद ही माँ गुजर गई थी, लेकिन मुझे दो महीने बाद खबर मिली थी। गांव से देवेंद्र ने पोस्ट कार्ड लिखा था, जो घूमते घूमते दो महीने बाद मिला था। कार्ड पढ़कर मैं अपने आप को संभाल नहीं पाया था। माँ की अंतिम यात्रा में शामिल नहीं हो पाने की पीड़ा कांटे की तरह मेरे सीने में गड़ गई थी, जिसे इतने वर्षों बाद भी भूल नहीं पाया हूँ। पिताजी ने तार कराया होता तो शायद मैं समय पर पहुँचता, लेकिन शिकायत करने का कोई औचित्य नहीं था। माँ के गुजरने के बाद पिताजी भी बीमार रहने लगे थे। मुझे लगातार ये एहसास टीस दे रहा था, माँ की तरह जैसे पिताजी भी ना गुजर जाएं। वही हुआ। उन्हें देखने गया था। जिस दिन लौट रहा था उसी रोज उनका देहांत भी हो गया था। मैं शायद ट्रेन में था उस समय। चंद्रपुर आकर कई दिन बाद चिट्ठी मिली थी। माँ और पिताजी की अर्थी को कंधा देने का अवसर मुझे नहीं मिला था। जिसे बनाने में वे संघर्ष करते रहे, वही उनसे इतना दूर हो गया था। एक ऐसा दुख जिसे मैं अपने मन के तहखाने में छिपा कर बैठा हूँ। कानपुर में आर कमल थे, निर्णायक भीम पत्रिका निकालते थे। मेरी रचनाएं लगभग प्रत्येक अंक में छापते थे। एक कार्यक्रम में उन्हें चंद्रपुर बुलाया था। वे एक जुझारू कर्मठ व्यक्तित्व के धनी थे। हिंदी में डॉक्टर अंबेडकर के विचारों का प्रसार कर रहे थे। हिंदी दलित पत्रिकाओं में निर्णायक भीम ने एक खास जगह बनाई थी। दलित रचनाकारों को एक मंच मिला था। महाराष्ट्र के दौरे से लौटकर उन्होंने लिखा था कि हिंदी प्रांतों में दलित चेतना का ऐसा उभार अभी नहीं आया है। इस विषय में लगातार प्रयत्न करने होंगे। ऐसे ही मोहनदास नैमिष राय भी आए थे। कई जगह उनके कार्यक्रम रखवाए थे। नैमिष राय उन दिनों स्वतंत्र लेखन कर रहे थे। मेरी गतिविधियां सिर्फ महाराष्ट्र तक सीमित नहीं रह गई थी। मध्य प्रदेश के कई नगरों में दलित समस्याओं को लेकर कार्यक्रम हुए थे। जैसे जैसे दलित आंदोलन में मेरी सक्रियता बढ़ रही थी, मेरे आसपास के लोग मुझे शक की निगाह से देखते थे, जैसे मैं उनके वर्चस्व को तोड़ने के काम कर रहा हूँ। ऐसे लोगों में ज़्यादातर स्वर्ण ही थे।
इसका असर कार्यालय के सहकर्मियों में भी दिखाई पड़ने लगा था। चंद्रपुर जिले के सुदूर ग्रामीण आंचलों में आधुनिक प्रगति और सभ्यता का नामो निशान भी नहीं था। स्त्रियां ऊपरी भाग पर कोई वस्त्र नहीं पहनती थी। खान पान भी बेहद निम्न स्तर का। वनों पर आधारित खेती के नाम पर सिर्फ ज्वार और मोटा चावल, वह भी वर्षा के भरोसे। इन गांवों में घूम फिर कर जिस भारत के दर्शन हुए थे, वह घोर निर्धन और अंधविश्वासों में डूबा हुआ था। ऐसे ही एक गांव में एक तांत्रिक ने खेत की फसल बढ़ाने के लिए एक बच्चे की बलि दे दी थी। हम पांच छह मित्र उस गांव में गए थे। लोकमत मराठी दैनिक ने समाचार छापकर पूरे देश का ध्यान इस घटना की ओर खींचा था। पुलिस सक्रिय हुई थी और तांत्रिक के साथ कई ग्रामीण भी हिरासत में ले लिए गए थे। इन घटनाओं ने मुझे हमेशा लेखन की ओर प्रेरित किया। अतीत गौरववान के बजाय जन सामान्य के दुख दर्द को अपने लेखन में उतारना ज़्यादा सार्थक लगा। वर्ष उन्नीस सौ चौरासी का जनवरी महीना था। अमरावती जिले के मलकापुर स्थान पर एक ऐसी घटना घट गई थी जो संकीर्ण मनोवृत्ति की निकृष्ट प्रतीक थी। सातवीं कक्षा की मराठी पाठ्य पुस्तक में डॉक्टर अंबेडकर पर एक पाठ था। एक ब्राह्मण शिक्षक के आदेश पर सभी छात्रों ने अपनी पुस्तक के उस पाठ के पृष्ठ फाड़ दिए थे। कक्षा में महार जाति के भी कुछ छात्र थे जिन्हें बाबा साहेब के पाठ को फाड़ देना अनुचित लगा था। उन विद्यार्थियों ने पुस्तक के वे पन्ने चुपके से जाकर कूड़ेदान से उठा लिए थे और अपने अपने घरों में जाकर दिखाए। बात फैल गई थी। विरोध शुरू हुआ। किसी ने घटना का ब्यौरा में फटे पन्नों के लोकमत मराठी अखबार के नागपुर कार्यालय को भेज दिया। लोकमत ने उन पन्नों के चित्र समाचार सहित छाप दिए। समाचार छपते ही विदर्भ में जगह जगह विरोध और निषेधात्मक जुलूस सभाएं होने लगी। दलित अस्मिता का प्रश्न बन गई थी ये घटना। भद्रावती में भी एक बड़ी सभा हुई थी। कई हजार लोग इस सभा में आए थे। भद्रावती के आसपास के गांव से जत्थे के जत्थे आए थे। इस सभा को संबोधित करने का अवसर मुझे भी मिला था। अधिकतर वक्ताओं ने मराठी में वक्तव्य दिए थे। मैं हिंदी में बोला था। मेरे लिए यह एक नया अनुभव था। भीड़ में सुगबुगाहट थी। दलित आंदोलन से जुड़ने का एहसास मुझे तीव्रता से महसूस हो रहा था। विद्रूप चेहरा शीर्षक से कविता उन्हीं दिनों लिखी थी, जिसे कई पत्र पत्रिकाओं ने छापा था।
यह आंदोलन दिन प्रतिदिन तेज हो रहा था। कई स्थानों पर स्वर्णों ने दलितों की सभाओं और जुलूस पर पथराव भी किए थे। पुलिस निष्क्रिय थी। शिक्षा विभाग की ओर से भी उस शिक्षक के विरुद्ध कोई कार्रवाई नहीं हुई थी। जगह जगह निषेधात्मक सभाएँ हो रही थी, लेकिन प्रशासनिक स्तर पर मामले को रफा दफा करने की कोशिश जारी थी। दलितों में स्वाभिमान जाग रहा था। इस घटना ने मुझे बहुत गहरे तक प्रभावित किया था। मेरा अधिक से अधिक समय दलित बस्तियों में गुजरने लगा था। आर्डिनेंस फैक्ट्री कॉलोनी के पास सुमठाना गांव था, भद्रावती तहसील थी, जहां दलित बस्तियों में अनेक सामाजिक कार्यक्रम चलाए थे। स्कूल भी खोले गए थे और अनेक साथी पहले से ही सक्रिय थे। कई संस्थाएं थी। उमेश मेश्राम भद्रावती में एक संस्था चला रहे थे। स्कूल और पुस्तकालय भी, जहां डॉक्टर अंबेडकर और बौद्ध साहित्य प्रचुरता में उपलब्ध था। उमेश मेश्राम अपने कार्यक्रमों में मुझे अक्सर बुलाते थे। भद्रावती में एक प्राचीन बौद्ध गुफा थी, जहां बुद्ध पूर्णिमा को बुद्ध जयंती के अनेक कार्यक्रम होते थे। उमेश मेश्राम और उनके साथियों ने मिलकर बौद्ध साहित्य सम्मेलन का आयोजन किया था, जिसमें मराठी के अनेक दलित साहित्यकारों से भेंट हुई थी। ज्योति लांजेवार, भीमसेन देटे, लोकनाथ यशवंत, भगवान ठग आदि से परिचय बढ़ा था। डॉक्टर गंगाधर मानतावणे जी से पत्र व्यवहार तो था, लेकिन कभी मिलने का अवसर नहीं आया था। एक दिन अचानक लोकनाथ यशवंत ने खबर भेजी थी कि पानतावणे गुरुजी बाबा आमटे के आश्रम में होने वाले आनंद मेले में भाग लेने आ रहे हैं। डॉक्टर गंगाधर पानतावणे जी को अधिकतर साथी पानतावणे गुरुजी ही कहकर संबोधित करते थे। आनंद मेले में लगभग प्रतिवर्ष में जाता था। वरोरा में स्थित बाबा आमटे का आश्रम था, जहां कुष्ठ रोगियों का इलाज करके उन्हें स्वावलंबी बनाया जाता था। इसी आश्रम में प्रत्येक वर्ष आनंद मेले का आयोजन होता था। महाराष्ट्र के तमाम साहित्यकार, बुद्धिजीवी, कलाकार इस मेले में आते थे। दो दिन चलने वाले इस मेले में सभी लोग सहज भाव से शामिल होते थे। पु ल देशपांडे मराठी के सुप्रसिद्ध रंगकर्मी, व्यंग्यकार, कथाकार से यही मुलाकातें हुई थी। वसंतराव देशपांडे, भीमसेन जोशी, किशोरी आमोणकर आदि का गायन भी आनंद मेले में ही सुनने का अवसर मिला था।
लोकनाथ यशवंत ने मिलाया था। पानतावणे गुरुजी सहजता से मिले थे। ना कोई दिखावा, ना आडंबर, ना बौद्धिकता का ढोंग। हिंदी के उच्चारण में मराठी का प्रभाव था। बहुत धीमे धीमे बोल रहे थे, लेकिन शब्द जैसे एक गहन अनुभूति से पके हुए। कई दिन तक इस छोटी सी मुलाकात का नशा मेरे मन पर छाया रहा। पानतावणे गुरुजी ने मेरी कविताओं का अनुवाद मराठी में किया था। सचमुच मुझ जैसे एक अनजान कवि के लिए एक बड़ी उपलब्धि थी। अस्मिता दर्श पत्रिका ने मराठी दलित साहित्य के लिए एक ऐसा मंच तैयार किया था जिसने नए नए रचनाकारों को ऊंचाई दी थी। डॉक्टर गंगाधर पानतावणे जी ने संपादक के नाते अपना कर्तव्य निभाया था। उनका योगदान दलित साहित्य में मील का पत्थर है। कुरैशी से एक कवि सम्मेलन में मुलाकात हुई थी। महाराष्ट्र पुलिस में इंस्पेक्टर थे। हम उम्र, मिलनसार, साहित्यिक अभिरुचि के दुबले पतले कुरैशी नागपुर के रहने वाले थे। अनिच्छा से पुलिस की नौकरी में आए थे। पुलिस वाला बनने में उन्हें वक्त लगा था। आर्डिनेंस फैक्ट्री एस्टेट में पुलिस चौकी के प्रभारी थे। पुलिस चौकी के पास ही डीएससी लाइन के एक बंगले में रहते थे। दो चार मुलाकात के बाद ही हम लोग एक दूसरे के करीब आ गए थे। कुरैशी को जब भी रात की ड्यूटी पर कहीं जाना होता था या दो चार दिन के लिए बाहर जाते थे, श्रीमती कुरैशी को मेरे यहाँ छोड़ जाते थे। वे बहुत खूबसूरत थी। पुलिस लाइन में उन्हें अकेला छोड़ना कुरैशी को स्वीकार्य नहीं था। कई बार तो रात दो ढाई बजे भी वे श्रीमती कुरैशी को मेरे यहाँ लेकर आए थे। चंदा और श्रीमती कुरैशी में खूब पटती थी। उनके दो जुड़वा बेटे थे, बहुत ही प्यारे थे। चंदा ने उनका नाम राम और श्याम रख दिया था। कुरैशी भी उन्हें इसी नाम से बुलाता था। हम दोनों से वे दोनों काफ़ी घुल मिल गए थे। कुरैशी के बराबर के बंगले में डीएससी के नए कमांडेंट तबादला होकर आए थे। मुजफ्फरनगर जिले के ही रहने वाले थे। कुरैशी को पता चला तो मुझसे जिक्र किया, आपके ही जिले के हैं, आज शाम को आ जाओ, मुलाकात करा देंगे। मैंने कोई विशेष इच्छा व्यक्त नहीं की थी। कुरैशी ताड़ गया था, कुछ नाराज भी हुआ था। अजीब आदमी हो, अपने ही जिले का व्यक्ति इतनी दूर मिल जाने पर भी खुश नहीं हो। मैंने कहा, क्या होगा मिलकर, मिलते ही पहले जाति पूछेगा, जाति पता चलते ही उसके मुंह का स्वाद बिगड़ जाएगा, फिर भला मुझे क्या खुशी होगी। कुरैशी ने अजीब सी कड़वाहट से कहा था, वाल्मीकि तुम इस खोल से बाहर कब निकलोगे? उस रोज़ हम दोनों में इस बात को लेकर तीखी बहस शुरू हो गई थी। आखिर में यह तय हुआ था कि चलो प्रशिक्षण के तौर पर मिलते हैं। कुरैशी का मानना था, फौज के लोग इन बातों पर ध्यान नहीं देते, तुम भयभीत हो इसलिए प्रत्येक व्यक्ति पर शक करते हो।
अगले रोज मैं चंदा के साथ कुरैशी के बंगले पर गया था। श्रीमती कुरैशी के हाथ की बिरयानी खाने का स्वाद ही कुछ अलग था। चंदा को वहीं छोड़कर मैं कुरैशी के साथ कमांडेंट के बंगले पर गया। वे बरामदे में ही मिल गए थे। कुरैशी ने मेरा परिचय कराया। उर्फ सिर्फ ओम प्रकाश ही नाम बताया था। वाल्मीकि को गोल कर दिया था। कमांडेंट साहब गर्मजोशी से मिले थे। यह सुनकर खुश हुए थे कि मैं बरला का रहने वाला हूँ। अभी ठीक से बैठे भी नहीं थे कि उन्होंने कहना शुरू किया, बरला तो त्यागियों का गांव है, आप किस जाति से हैं? मैंने कुरैशी की ओर देखा। उसके चेहरे का रंग बदल गया था। प्रश्न स्वाभाविक तौर पर पूछा गया था। कमांडेंट के चेहरे पर उस समय सहजता थी। मैंने जैसे ही अपनी जाति चूहड़ा बताई, वे असहज हो गए थे। साथ ही बातचीत का सिलसिला भी थम गया था, जैसे बात करने लायक कुछ बचा ही नहीं था। कुरैशी के लिए यह नया अनुभव था। मैंने कुरैशी से कहा कि चलें या कुछ और बाकी है। कुरैशी का मूड उखड़ गया था। वह उठकर खड़ा हो गया था। अच्छा कमांडेंट साहब, चलते हैं। कुरैशी और मैं उनके बंगले से बाहर आ गए थे। अगले रोज़ कमांडेंट ने कुरैशी को समझाने की कोशिश की थी। कुरैशी साहब, हमारे ज़िले में इन्हें, मेरी ओर इशारा था, नीच जात माना जाता है। घर की दहलीज के भीतर इनका प्रवेश नहीं होता और आपका उठना बैठना है, साथ में खाना भी खाते हैं। कुरैशी ने उनके उपदेश को वहीं विराम लगा दिया था। उस रोज के बाद उन दोनों में दुआ सलाम भी खत्म हो गई थी। कुरैशी मेरे और करीब आ गया था। चंद्रपुर महाराष्ट्र का एक पिछड़ा जिला था, जिसकी सीमाएं आंध्र प्रदेश और मध्य प्रदेश को छूती थी। आठवें दशक में इस जिले में औद्योगिक विकास बहुत तीव्र गति से हुआ था। कोयले का प्रचुर भंडार इस जिले को कोयला उत्पादन करने वाले क्षेत्रों में एक महत्वपूर्ण स्थान पर रखता है। इन तमाम स्थितियों में अपराध दरें भी बढ़ती हैं। उसी दौरान इस जिले में डकैती और राहजनी की कई वारदातें हो गई थी। पुलिस की सक्रियता बढ़ गई थी। शरद पवार पर राजनीतिक दबाव था। स्थानीय पुलिस की मदद के लिए आरक्षित पुलिस को भी लगा दिया गया था। चंदा देहरादून गई हुई थी। मैं अकेला था घर में। रात दस बजे बाहर पुलिस जीप रुकने की आवाज़ आई। मैंने खिड़की से झांक कर देखा, कुरैशी जीप से उतरकर सीढ़ियों की ओर आ रहा था। मैंने दरवाज़ा खोला। कुरैशी ने अंदर आते हुए कहा, चलो आज तुम्हें रात्रि भ्रमण पर ले चलते हैं। मैंने पूछा, कहाँ? चलो तो सही, कुरैशी ने उतावलेपन से कहा।
जीप में कुरैशी के साथ प्रादेशिक पुलिस के एक इंस्पेक्टर वर्मा सहित चार पांच सिपाही थे। रास्ते में कुरैशी ने इंस्पेक्टर वर्मा से परिचय कराया। डाकू उन्मूलन फोर्स के स्पेशल इंचार्ज थे। आज की रात पेट्रोलिंग ड्यूटी पर निकले थे। एक बार की तो मैं चिंतित हो उठा था। पता नहीं आज कुरैशी किस मुसीबत में फंसाने के लिए ले जा रहा है। लेकिन इंस्पेक्टर वर्मा के व्यवहार और बातचीत ने मुझमें साहस जगा दिया था और मैं एक अनुभव के लिए मानसिक रूप से तैयार हो गया था। कॉलोनी चेक पोस्ट से जीप भद्रावती पेट्रोल पंप की ओर मुड़ गई थी। जीप में तेल भरवाने के बाद राष्ट्रीय राजमार्ग पर आते ही जीप की गति तेज हो गई थी। अभी चार पाँच किलोमीटर भी नहीं गए थे कि वरोरा की ओर से पुलिस अधीक्षक की गाड़ी का सायरन सुनाई पड़ा। जीप में बैठे सभी लोग सतर्क हो गए थे। अधीक्षक की गाड़ी जीप के बराबर में आकर रुक गई थी। वे सभी जीप से उतरकर पंक्तिबद्ध खड़े हो गए थे। मुझे सिविल कपड़ों में देखकर अधीक्षक ने कुरैशी से पूछा, जीप में कौन है? कुरैशी ने तत्परता से उत्तर दिया, सर, पूछताछ के लिए वरोरा ले जा रहे हैं। पता नहीं कुरैशी की बात का अधीक्षक पर कितना और कैसा प्रभाव पड़ा, लेकिन मेरी हृदय गति बढ़ गई थी। अधीक्षक के जाते ही वे सब फटाफट जीप में चढ़ गए थे। सभी ने राहत की सांस ली थी। मैं अभी तक घबराया हुआ था। मैंने कुरैशी से पूछा, मुझे किस मुसीबत में फंसा रहे हो? कुरैशी ने ठहाका लगाया था। इंस्पेक्टर वर्मा ने मेरी हथेली अपने दोनों हाथों में लेकर मुझे आश्वस्त किया था, आज की रात आप हमारे साथी हैं, चिंता बिल्कुल ना करें। अचानक एक जगह जीप रुक गई थी। वे सभी जीप से उतरकर इधर उधर खड़े हो गए। कुरैशी और वर्मा अलग जाकर खड़े हो गए थे। मैं जीप में ही बैठा था। आने जाने वाले ट्रकों, कारों को रोककर जांच पड़ताल होने लगी थी। एक ट्रक आंध्र प्रदेश से लाल मिर्च लेकर आ रहा था। ड्राइवर और ट्रक क्लीनर को पुलिस ने नीचे उतार लिया था। पुलिस उन्हें ट्रक खाली करके चेक कराने की जिद कर रही थी। ट्रक ड्राइवर जानता था इस सुनसान जगह पर ट्रक खाली करने का अर्थ क्या है। काफ़ी देर की खींचतान के बाद ड्राइवर ने एक सिपाही की मुट्ठी में कुछ रुपए ठूस दिए और ट्रक खाली कराने का नाटक अचानक खत्म हो गया था। आठ दस ट्रकों के साथ यही नाटक दोहराया गया था। मैं जीप में बैठकर यह तमाशा देख रहा था। पुलिस के इस चरित्र पर कुरैशी से कई बार लंबी बहस हो चुकी थी। उसके अपने अनुभव थे। यदि वह ऐसे न करे तो ऊपर वालों की नज़र में अकर्मण्य था। उसकी गोपनीय रिपोर्ट खराब हो चुकी थी इसी आधार पर, यानी उसे भी इसी मशीनरी का हिस्सा बनना पड़ा था। कुरैशी ने तर्कों की सच्चाई नाप लेने का कोई यंत्र मेरे पास नहीं था। मैंने एक बार कहा भी था, कुरैशी, अपने गुनाहों को छिपा लेने का ये अच्छा तरीका है, अपने से ऊपर वालों के सिर दोष मढ़ दो।
ऐसे ही ऊपर वाले नीचे वालों को दोषी बताकर बच जाते होंगे। रात साढ़े बारह बजे हम वणी पहुँच गए थे। वणी में उन दिनों मेला चल रहा था। मेले में जैसे ही जीप रुकी एक एक करके सभी सिपाही इधर उधर हो गए थे। कुरैशी और वर्मा एक चाय की दुकान के सामने पड़ी कुर्सियों पर बैठ गए थे। दुकानदार ने उनकी खूब खातिरदारी की थी। काफ़ी देर तक भी सिपाही नहीं लौटे तो इंस्पेक्टर वर्मा ने कुरैशी से पूछा, ये सब कहाँ गए? कुरैशी ने कटुता भरे स्वर में कहा, जाएंगे कहाँ, अपनी माँ बहनों के संग मुंह काला करने गए हैं। उस मेले में काफ़ी मात्रा में ऐसी स्त्रियां आती थी जो धंधा करती थी। पुलिस जानते हुए भी उन्हें नहीं हटाती थी। हो सकता है वहाँ से वसूली ही की जा रही हो। मेरा मन कड़वा हो गया था ये सोचकर ही। ऐसे क्षणों में मुझे लगता था जैसे कुरैशी के सिर पर सींग निकल आए हैं। एक संवेदनशील व्यक्ति के चरित्र में दो चरित्र एक साथ थे। कभी कभी मुझे लगता था यदि कुरैशी पुलिस में ना होता तो शायद एक अच्छा संवेदनशील कवि जरूर होता। दो बजे के आसपास यह डाकू उन्मूलन फोर्स मेले से निकलकर कच्चे रास्ते पर चल पड़ी थी। एक दो गांवों में सामान्य पूछताछ करके फिर से पक्की सड़क पर आ गए थे। वरोरा थाने में पहुंचकर रात भर की रिपोर्ट दर्ज कराने कुरैशी और वर्मा अंदर चले गए थे। मैं जीप की सीट पर लेटकर झपकियां लेने लगा था। कुरैशी ने मुझे जगाकर पूछा था, चाय लोगे? एक सिपाही चाय का कप हाथ में लिए खड़ा था। चाय का घूंट भरने से कुछ देर के लिए नींद भाग गई थी। सुबह पाँच बजे कुरैशी मुझे क्वार्टर में छोड़कर पुलिस लाइन लौट गया था। मेरी आंखों में नींद भरी हुई थी, लेटते ही सो गया था। काफ़ी दिन चढ़े आँख खुली। रविवार था, इसलिए कोई हड़बड़ी नहीं थी। अपने लिए एक कप चाय बनाकर अखबार के पन्ने पलटने लगा तो एक शीर्षक पर ध्यान गया। किसी गांव में डकैती की एक और वारदात हो गई थी। मेरी आंखों के सामने समूची रात के क्रियाकलाप घूम गए। डाकू उन्मूलन पर निकली फोर्स के कारनामे मेरी स्मृति में दर्ज हो गए थे। दोपहर दो ढाई बजे कुरैशी फिर पहुंच गया था, अपने उसी दल बल के साथ। अधीक्षक ने अपने कार्यालय में बुलाया था। कार्यालय शहर में कॉलोनी के तीस किलोमीटर दूर था। कुरैशी मुझे साथ लेने आया था। मैंने इनकार किया, लेकिन वह माना नहीं, मुझे चलना पड़ा। घोड़पेट से आगे एक पंद्रह सोलह वर्ष का लड़का कंधे पर थैला लटकाए पैदल आ रहा था। कुरैशी ने जीप रुकवाई और उस लड़के को आवाज़ दी। पुलिस की गाड़ी देखकर वह डर गया था।
कुरैशी ने उसे डांटते हुए पूछा, कहाँ जा रहा है? लड़के ने सहमते हुए जवाब दिया, अपने गांव। कौन सा गांव? कुरैशी ने पूछा। वणी के पा, लड़के ने अटकते हुए कहा। वणी के पास? इतनी दूर पैदल? कुरैशी के भीतर का पुलिस चरित्र उभरने लगा था। हो साहेब, पैसे नहीं है बस किराए के लिए, लड़के ने रुआसा होकर कहा। कहाँ से आ रहे हो? कुरैशी ने अगला सवाल दागा। लड़का घबरा गया। चंद्रपुर के किसी होटल का नाम बता रहा था जहां वह काम करता था। होटल मालिक ने छुट्टी नहीं दी, ना चार महीने का बकाया वेतन। लड़के की जेब में इतने पैसे नहीं थे कि वह चंद्रपुर से वणी तक बस में जा सके। माँ की बीमारी की खबर सुनकर वह अपने गांव जा रहा था। पूछताछ के दौरान कुरैशी ने उसे दो तीन थप्पड़ जड़ दिए थे। झूठ बोलता है, सच सच बता, माजरा क्या है? साहेब, मी खरम सांगतो, शपथ देवाची। साहब, मैं सच कहता हूँ, भगवान की शपथ। थप्पड़ लगाते ही लड़का मराठी बोलने लगा था। मैं फटी फटी आंखों से कुरैशी को देख रहा था। मुझे अजीब लगा था कुरैशी का व्यवहार। मैंने कुरैशी को रोकते हुए कहा, कुरैशी, तुम्हारी नज़र में ये झूठा, मक्कार, चोर या डाकू कुछ भी हो सकता है, लेकिन इसकी जेब में पैसे नहीं हैं, ये सच है, फिर भी तुम इसे पीट रहे हो। होटल मालिक जिसने इसे वेतन नहीं दिया, उसकी ओर निगाह ऊंची करके भी तुम नहीं देख सकते। इसकी मदद करने या इसका वेतन दिलवा पाने का भी कोई कानून तुम्हारी पुलिस के पास है, या फिर इसे पीटते ही रहना कानून की दंड संहिता है? मेरे इस हस्तक्षेप ने सभी को क्षण भर को स्तंभित कर दिया था। लड़के में भी थोड़ी हिम्मत आ गई थी। उसने कुरैशी के पांव पकड़ लिए। साहब, मैं खरम बोलतो, मैं सच बोल रहा हूँ, चाहे तो होटल में जाकर पता कर लो। कुरैशी ने उसे जीप में बैठा लिया था। चंद्रपुर रेलवे पुल के पास ही एक होटल का नाम उसने बताया था। जीप होटल के ठीक सामने जाकर रुकी थी। होटल में चाय नाश्ते वालों की भीड़ थी। काउंटर पर बैठा होटल मालिक नौकर के साथ पुलिस को देखकर सक पका गया था। कुरैशी ने उसके मनोभाव ताड़ लिए थे। मैं कुरैशी के पीछे खड़ा था। कुरैशी ने रोब से पूछा, ये तुम्हारे होटल में काम करता है? जी साहेब। क्या किया है इसने? मालिक ने मासूम बनने की कोशिश की। इसे पगार क्यों नहीं दिया? कुरैशी ने सवाल दागा। मैं अभी देता हूँ साहेब, आज ये काम पर नहीं आया था। होटल मालिक ड्रार खोलने लगा था। कितने महीने से तनख्वाह नहीं दी इसे? कुरैशी ने पूछा। साहेब, आजकल धंधा मंदा चल रहा है, मालिक ने मिमियाते हुए कहा।
नौकर को हिम्मत आ गई थी। उसने कुरैशी से कहा, साहिब, चार महीने से एक भी पैसा नहीं दिया। होटल मालिक ने चार महीने की पगार नौकर के हाथ पर रख दी थी। लड़के के चेहरे पर खुशी की रेखाएँ खिंच गई थी। कुरैशी ने मेरी ओर मुस्कुरा कर देखा। मैंने कहा, कुरैशी, तुम्हारे खाते में एक तो अच्छा काम जुड़ा। लड़के ने एक बार फिर कुरैशी के पांव पकड़कर आभार व्यक्त किया था। बल्लारपुर पेपर मिल्स बल्लारपुर प्रतिवर्ष नाट्य प्रतियोगिता का आयोजन करता था। मराठी और हिंदी नाटकों की यह प्रतियोगिता रंगकर्मियों के लिए ही नहीं, बल्लारपुर और आसपास के दर्शकों के लिए भी महत्वपूर्ण थी। मेघदूत नाट्य संस्था ने इस प्रतियोगिता में आधे अधूरे हिमालय की छाया, सिंहासन खाली है, पैसा बोलता है नाटकों का मंचन करके अपनी एक विशिष्ट जगह बना ली थी। कई पुरस्कार भी जीते थे। इस प्रतियोगिता में मुझे कई बार सर्वोत्तम अभिनेता और सर्वोत्तम निर्देशक का पुरस्कार मिला था। आधे अधूरे में सावित्री की ओर हिमालय की छाया में केंद्रीय भूमिका के लिए चंदा को सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार मिला था। डॉक्टर हीरालाल वर्मा, किशन वर्मा जैसे मित्र और मार्गदर्शक इसी प्रतियोगिता के माध्यम से संपर्क में आए थे। हीरालाल वर्मा एक अच्छे नाट्य लेखक थे। उनके मर्सी किलिंग नाटक को पसंद किया गया था। किशन शर्मा आकाशवाणी नागपुर के विविध भारती केंद्र में वरिष्ठ उद्घोषक और मंचों के लोकप्रिय कलाकार थे। मुझे आकाशवाणी में उन्होंने ही परिचित कराया था। बड़े भाई की तरह उनका स्नेह मुझे मिलता था। चंदा उनका बहुत आदर करती थी। मुझे बनाने में किशन शर्मा जी का बहुत बड़ा योगदान है। वे जितने अच्छे कलाकार थे, उतने ही संवेदनशील इंसान भी, जो मानवीय अनुभूतियों को परख लेने की क्षमता रखते हैं। डॉक्टर हनुमंत नायडू से चंद्रपुर ऑर्डिनेंस फैक्ट्री कॉलोनी में एक कवि सम्मेलन के दौरान मुलाकात हुई थी। पहली ही मुलाकात में वे अपने से लगे थे। नागपुर महाविद्यालय में हिंदी विभागाध्यक्ष थे। अच्छे गज़लकार होने के साथ नवभारत में व्यंग्य शैली में एक स्तंभ भी लिखते थे। पारिवारिक स्तर पर भी वे बेहद आत्मीय थे। जब भी नागपुर जाना होता था, उनके निवास पहले मोहन नगर, बाद में सदर चले गए थे, पर मैं ज़रूर जाता था। वे मेरे लिए एक ऐसे मार्गदर्शक थे जिन्होंने मेरी कमजोरियों के प्रति मुझे सचेत किया, मेरी भाषा को परिमार्जित किया। उनके सानिध्य में ही विजय व्यास और रज्जन त्रिवेदी कथाकार से परिचय हुआ था। विजय व्यास भी उन दिनों नवभारत में एक साहित्यिक स्तंभ चला रहे थे। नए उभरते रचनाकारों के लिए यह स्तंभ महत्वपूर्ण था। इसी स्तंभ में विजय व्यास ने मेरी कविताओं को समीक्षात्मक टिप्पणी के साथ छापा था।
प्रसिद्ध गीतकार वीरेंद्र मिश्र जी से भी मेरी भेंट डॉक्टर हनुमंत नायडू जी के निवास पर हुई थी। नागपुर के जाने माने रचनाधर्मी डॉक्टर नायडू के घर पर जमा होते थे। डॉक्टर नायडू मेरी दलित विषयक रचनाओं पर वैसे तो कुछ खुलकर नहीं कहते थे, लेकिन अस्पृश्यता का विचार उन्हें बहुत पीछे का लगता था। कई बार लगता था जैसे कहीं हमारे बीच वैचारिक असहमति है, लेकिन डॉक्टर नायडू का स्नेह इस असहमति को कहीं पीछे धकेल देता था। भदंत आनंद कौसल्यायन जी के संग बिताए क्षण मेरे जीवन की अमूल्य धरोहर है। भदंत आनंद कौसल्यायन जी डॉक्टर अंबेडकर और राहुल सांकृत्यायन जी के साथ लंबे समय तक रहे हैं। राहुल जी की रचनाओं से मेरा परिचय काफ़ी पहले से था। मानव समाज ने जहां मानव विकास की प्रक्रिया से मुझे अवगत किया था, वहीं वैज्ञानिक भौतिकवाद ने मेरे मन से ईश्वर का अस्तित्व मिटा दिया था। वोल्गा से गंगा ने एक नई चेतना संचार किया था। सांस्कृतिक विरासत के नाम पर जो झूठ पाठ्य पुस्तकों द्वारा रगों में भरा जा रहा था, उसे वोल्गा से गंगा ने छिन्न भिन्न कर दिया था। उन दिनों मैंने अपने एक मित्र को, जिसे भारतीय अतीत पर गौरव था, मानव समाज और वोल्गा से गंगा पढ़ने को दी थी। वह इन पुस्तकों को पढ़कर विचलित हो गया था। उसके भीतर वैचारिक खलबली मच गई थी, लेकिन संस्कारों की जकड़न से मुक्त होना उसके वश में नहीं था। राहुल सांकृत्यायन का नाम सुनते ही वह परेशान होने लगा था। बौद्ध धर्म की अनेक पुस्तकें मैंने राहुल जी के अनुवादों से पढ़ी थी। अंगुत्तर निकाय, मझ्झिम निकाय, संयुक्त निकाय, सुत्तपिटक, दीर्घ निकाय, बौद्ध दर्शन आदि राहुल जी की पुस्तकों ने मेरे भीतर एक नई चेतना पैदा की थी। भदंत आनंद कौसल्यायन से राहुल जी के संस्करण संस्मरण सुनना अच्छा लगता था। मुझे हमेशा अफसोस रहा है कि मैं राहुल जी को देख नहीं पाया, लेकिन उनकी पुस्तकें मेरे लिए उतनी ही ज़रूरी हैं जितना जिंदा रहना। दर्शन दिग्दर्शन, तिब्बत की यात्राएं, चीन यात्रा जैसी पुस्तकें विश्व की मेरे पास ले आई थी। एक ऐसी चेतना का संचार मेरे अंतस में कर रही थी जिसके लिए मैं भटकता रहा हूँ। राहुल सांकृत्यायन जी के विषय में ऐसी जानकारियाँ भदंत आनंद कौसल्यायन जी के पास थी, जिसे अन्यत्र कहीं पढ़ा या जाना नहीं था।
कविता, नाटक आदि के साथ साथ कहानी की ओर भी मेरा झुकाव बढ़ने लगा था। कहानी का पाठक तो प्रारंभ से ही था। उन्नीस सौ अठहत्तर उनासी के आसपास मैंने कहानी लिखना शुरू किया था। जंगल की रानी आदिवासी पृष्ठभूमि पर आधारित कहानी मैंने सारिका को भेजी थी। उन दिनों अवध नारायण मुदगल सारिका के संपादक थे। रमेश बत्रा, सुरेश उनियाल आदि भी सारिका में ही थे। सुरेश उनियाल देहरादून से थे। सारिका से स्वीकृति पत्र आ गया था। सारिका उन दिनों साहित्यिक गतिविधियों की केंद्रीय पत्रिका थी। सारिका में छपने की लालसा प्रत्येक नए रचनाकार में होती थी। कहानी की स्वीकृति पाकर मैं उछल पड़ा था। स्वीकृति पत्र उस समय मेरे लिए मात्र कागज़ का एक टुकड़ा भर नहीं था। लेकिन कई बरस तक सारिका ने वह कहानी अटका कर रखी। इस बीच जब भी मैं छुट्टी आता, सारिका के दफ्तर जाकर कहानी की याद दिलाता। सुरेश उनियाल हर बार आश्वासन देते, लेकिन कहानी अंत तक छपी नहीं। सुभाष पंत और सुरेश उनियाल की अच्छी मित्रता थी। मैंने सुभाष पंत से कहा कि आप सुरेश उनियाल से कहें, लेकिन सुभाष पंत ने कहा या नहीं, मैं नहीं जानता। हाँ, एक नई प्रति भेजने के लिए सुभाष पंत ने मुझसे कहा। मैंने एक प्रति और भेज दी। 1990 में कहानी की वे दोनों प्रतियां एक टंकित पत्र के साथ वापस आ गई कि हम आपकी कहानी अभी तक छाप नहीं पाए हैं। हाँ, प्रतीक्षा का और हौसला हो तो वापस भेज दें। यानी पूरे दस वर्ष तक प्रतीक्षा कराने के बाद और प्रतीक्षा, ये कैसा मजाक है। साहित्य के भीतर भी एक सत्ता है जो अंकुरित होते पौधे को कुचल देती है। सारिका बंद हुई। मुझ जैसे न जाने कितने रचनाकारों की हत्याएँ की होंगी सारिका संपादक मंडल ने, जो विशेषांकों की बाढ़ में अपनी नाव तो बचा ही नहीं पाए, हम जैसों को क्या पार लगाते। साहित्यिक क्षेत्रों में यह कोई पहली घटना नहीं थी। फिर भी मुझे लगता रहा कि नए रचनाकारों को रोकना भी शायद संपादक और साहित्यकारों की कोई रणनीति है। आभार हंस का, जिसमें मेरी कहानियाँ छपी। राजेंद्र यादव ने जिस स्नेह और प्यार के साथ मुझे छापा, मेरे लिए एक नया जन्म था, वरना मारने वालों की कमी नहीं थी। देहरादून में हमारे विभाग का एक नया प्रोजेक्ट शुरू हुआ, जिसके लिए नाम मांगे गए थे। मैंने भी अपना नाम दे दिया था। अप्रैल उन्नीस सौ पचासी में मेरे नाम की स्वीकृति आ गई थी, लेकिन महाप्रबंधक ने अभी तक उसे रोका हुआ था।
संयुक्त महाप्रबंधक श्री गोयल से मेरे अच्छे संबंध थे। शायरी का उन्हें शौक था। उन्हीं के द्वारा मुझे सूचना मिली थी। उनकी सूचना के आधार पर मैं महाप्रबंधक श्री एस एस नटराजन जी से मिला। वे मुझे छोड़ना नहीं चाहते थे, लेकिन मैंने जब अपने मन की बात उन्हें बताई तो वे मान गए थे। 22 जून उन्नीस सौ पचासी को ऑर्डिनेंस फैक्ट्री चंद्रपुर से मेरा स्थानांतरण ऑर्डिनेंस फैक्ट्री देहरादून के लिए हो गया था। मैं लगभग तेरह वर्ष चंद्रपुर में रहा था। चंद्रपुर छोड़ते हुए लग रहा था जैसे मैं अपना घर छोड़कर जा रहा हूँ। बहुत कुछ था मेरे पास जो चंद्रपुर ने मुझे दिया था। मेरे अनुभवों की फहरिस्त में जो कुछ भी है वह सब चंद्रपुर की ही then है। चंदा भी चंद्रपुर छोड़ना नहीं चाहती थी। वहाँ के जीवन में वह ऐसे रम गई थी कि उसे छोड़ना मुश्किल लग रहा था। सालिग सिंह सपकाले की पत्नी वंदना और उसके बेटे बेटियाँ जैसे हमारे ही बच्चे थे। मुन्नी तो मुझे डैडी और चंदा को आई माँ कहती थी। अपनी माँ को वह नाम से बुलाती थी। उन सबको छोड़ना चंदा के लिए मुश्किल था। उस रात हम सोए नहीं थे। वंदना और सालिग मन्नी हमारे पास बैठे रहे। सुबह ही निकलना था। वह सुबह बेहद पीड़ादायक थी। जीटी एक्सप्रेस से हम देहरादून के लिए रवाना हो गए थे। वे तमाम लोग पीछे छूट गए थे जिनके साथ रहकर सुख दुख बांटा था। आज भी महाराष्ट्र की माटी की गंध मेरे पोर पोर में बसी है। नाम का उत्तरार्ध जिसे उपनाम या सरनेम कहा जाता है, मेरे नाम के साथ जुड़कर कई प्रकार की विषम परिस्थितियाँ उत्पन्न करने वाला सिद्ध हुआ है। अपनी जाति बोधकता के कारण जब ये स्थितियाँ अंतर संबंधों को प्रभावित करने लगती हैं तो इस नाम से छुटकारा पाने की सोचने लगता हूँ। लेकिन जीत उपनाम की ही हुई है। अभी तक तमाम हादसों के बाद भी मैं इसे नहीं छोड़ पाया हूँ, बल्कि यह और भी अधिक आत्मीय लगने लगा है। मराठी के चर्चित दलित कवि लोकनाथ यशवंत को मेरा वाल्मीकि सरनेम आकर्षक लगता है। और भी अनेक मित्र हैं जिन्हें मेरा सरनेम सार्थक लगता है। ओम प्रकाश एक घिसा पिटा सा नाम वाल्मीकि जुड़ने से ही पूर्ण हुआ है, कई लोगों का ये मानना है। पूर्ण हुआ या नहीं, हाँ, इस सरनेम के कारण मैंने कई खतरे उठाए हैं। सच पूछा जाए तो मेरे संघर्षों और सरोकारों का साथी बन गया है यह सरनेम। ओम प्रकाश पर यह वाल्मीकि कुछ भारी भी पड़ने लगा है।
स्कूल कॉलेज में सहपाठियों से लेकर अध्यापकों, गुरुजनों ने इस सरनेम पर बहुत बार छींटाकशी की थी, मजाक भी बनाया गया। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी थे जिन्हें यह साहसिक कदम लगता था। उनका तर्क था कि एक अछूत, निम्न कही जाने वाली जाति का व्यक्ति अपने नाम के साथ अपनी जाति को सरनेम की तरह लगाए, वह भी श्रेष्ठता भाव के साथ, तो साहसिक हुआ ही। एक सज्जन ने इस तर्क की भी धज्जियाँ उड़ा दी थी। उसका कहना था, साहस की क्या बात है, है तो चूड़ा ही अच्छा है, जाति पूछने की जहमत से बच गए। कुछ लोगों का यह भी कहना है कि यह एक बेवकूफ़ी भरा कदम है। उस समय जब समाज में जाति के साथ मान अपमान जुड़ा हो, सरनेम जान लेने पर लोगों का व्यवहार बदल जाता है। ऐसा कहने वालों में ज़्यादातर मेरी ही जाति के पढ़े लिखे मेरे परिवार जन नाते रिश्तेदार होते हैं तथा कथित दलित साहित्यकार भी हैं। कई अधिकारी विद्वान अक्सर मुझसे फासला रखने का प्रयास करते हैं। आर्डिनेंस फैक्ट्री प्रशिक्षण संस्थान खमरिया जबलपुर में तकनीकी प्रशिक्षण के दौरान एक वर्ष का प्रशिक्षण पूरा होते ही मैंने एक प्रतियोगी परीक्षा के लिए आवेदन पत्र भरा था, जिसे प्रशिक्षण प्रभारी श्री गुप्ता के सामने प्रस्तुत करना था। श्री गुप्ता मेरठ के पास किसी गांव के रहने वाले थे। वाल्मीकि सरनेम की वास्तविकता से वे अच्छी तरह परिचित थे। उन्होंने उलट पुलट कर मेरा आवेदन फॉर्म कई बार देखा, जैसे उन्हें विश्वास ही नहीं हो पा रहा था। स्थायी पते में बरला मुजफ्फरनगर देखकर उनका आश्चर्य और शोभ एक साथ फूटे। अबे सोहरे ससुरे, यहाँ तक पहुँच गया। उनका इस प्रकार बोलना मुझे अनुचित लगा। मैंने प्रतिरोध किया तो वे और भी अधिक उत्तेजित होकर बिफरने लगे। तू मुझे बोलने की तमीज़ सिखाएगा? उनके इस व्यवहार से मेरा आक्रोश भी बाहर आ गया था। पास ही मेरा एक साथी खड़ा था और इस हादसे का साक्षी था। वह समझा बुझाकर मुझे गुप्ता के कक्ष से बाहर ले आया था। बाहर आने पर उसने कहा था, ट्रेनिंग में हो, ये तो चाहते हैं कि तुम उत्तेजना में कुछ उल्टा सीधा करो ताकि संस्थान से बाहर करने का अवसर इन्हें मिल जाए। इनकी चाल को समझो। यह घटना फांस की तरह सीने में गड़ गई थी उस रोज़। प्रशिक्षण पूरा करके मैं प्रतियोगिता में चयनित होकर आगे के कोर्स के लिए आर्डिनेंस फैक्ट्री प्रशिक्षण संस्थान अंबरनाथ बम्बई में आ गया था, जहां मुझे दो वर्ष का कोर्स पूरा करना था। यही कोर्स मेरी जीविका का साधन बना। यदि उस रोज़ गुप्ता से हाथापाई हो जाती, जिसकी पूरी संभावना बन गई थी, तो मेरे भविष्य पर प्रश्न चिन्ह लग जाता। कितना कुछ सहना पड़ा है यहाँ तक आते जाते।
महाराष्ट्र प्रवास के दौरान ऐसे अनुभव हुए कि लोग वाल्मीकि सरनेम के कारण मुझे ब्राह्मण समझ बैठे थे। ऐसा ही भ्रम अंबरनाथ मुंबई के एक देशपांडे ने पाल लिया था। अक्सर अपने घर बुला लेते थे, घंटों बैठक जमती थी। कवि थे वे। एक रोज उनकी बातों से लगा कि वे मुझे ब्राह्मण समझ रहे हैं। मैंने उसी समय अपने सरनेम का भेद खोल दिया तो वे कुछ गुमसुम हो गए थे। अचानक हमारे बीच एक गहरी खाई बन गई थी। फिर हम कभी भी सहज नहीं हो पाए थे। बाहर के ही नहीं, मेरे अपने भी इस सरनेम से परेशान होने लगे थे। मेरे पिताजी अपवाद जरूर थे। अनपढ़ होते हुए भी उनकी सोच दूसरों से भिन्न थी। उनके मन में बेइंतहा ईमानदारी और आत्मनिष्ठा थी। वे स्वयं को शरभंग कहा करते थे, जिसका अर्थ मैं आज तक समझ नहीं पाया हूँ। उनमें हीन भावना लेश मात्र भी नहीं थी। अक्खड़पन उनमें जरूर था, जो बोलने से लेकर चलने तक में झलकता था। उन्हें काफ़ी समय बाद पता चला था कि मैं अपने नाम के साथ वाल्मीकि लगाता हूँ। जब उन्हें पता चला तो वे बहुत खुश हुए थे। उनकी आंखों में एक चमक पैदा हो गई थी खुशी की, जिसे मैं आज तक भुला नहीं पाया हूँ। मेरी पत्नी चंदा मेरे इस सरनेम को कभी आत्मसात नहीं कर पाई, ना इसे अपने नाम से जोड़ती है। मेरे निकम्मेपन की गिनतियों में यह सरनेम भी एक है, जिसका जिक्र यदा कदा वह कर देती है। अपने नाम के साथ वह वंश गोत्र खैरवाल जोड़ना ज़्यादा पसंद करती है। चंद्रपुर महाराष्ट्र में हमारा एक थिएटर ग्रुप था, मेघदूत। मेघदूत नाट्य संस्था, जिसे हमने लगभग दस वर्ष चलाया था। तबादला होने तक उन दिनों हम दोनों पति पत्नी नाटकों में सक्रिय थे। कई नाटकों का मंचन साथ साथ किया था। आधे अधूरे, दुलारी बाई, हिमालय की छाया, सिंहासन खाली है आदि हमारे सफल नाटक थे। नाटकों की पब्लिसिटी में वह अपना नाम चंदा खैरवाल ही प्रचारित करती थी। मुझ पर भी लगातार दबाव डालती थी कि मैं भी अपने नाम के साथ खैरवाल ही लगाऊं। अक्सर मैं टालने की कोशिश करता तो वह ऐसे तर्क दे डालती थी कि मुझे हार मान लेनी पड़ती थी। एक बार तो मैंने तय भी कर लिया था कि इस रोज़ रोज़ की किचकिच से छुटकारा पाओ और अपना सरनेम बदल ही डालो। लेकिन दो चार दिन बाद फिर मैं अपने पुराने सरनेम पर दृढ़ हो गया था। आज भी घर परिवार में जब इस सरनेम पर चर्चा होती है तो मेरी पत्नी दृढ़ शब्दों में कहती है, यदि हमारा कोई बच्चा होता तो मैं इनका सरनेम ज़रूर बदलवा देती। उस वक्त मुझे लगता है मेरी पत्नी मकान या कपड़े बदलने की बात कर रही है। ऐसा नहीं है कि ये वार्तालाप मुझे कोई दंश नहीं देते। मैं ऐसे क्षणों में विचलित हो उठता हूँ।
मेरे एक मित्र हैं दिनेश मानव, जो आजकल रामपुर उत्तर प्रदेश में हैं। वे उन दिनों इलाहाबाद में थे, पत्रकारिता में सक्रिय थे। महोदिका नाम की पत्रिका भी उन्होंने शुरू की थी। एक ही अंक निकला था, बंद हो गई। उस अंक में मेरी एक कविता और एक लेख छपा था। लेखक की जगह सिर्फ ओम प्रकाश छपा था, यानी सरनेम गायब था। संपादक ने एक टिप्पणी छापी थी कि हम नाम के साथ जातिबोधक उपनाम नहीं छापेंगे। इस प्रकार वे जातिवाद खत्म करना चाहते थे। दलितों में जो पढ़ लिख गए हैं उनके सामने एक भयंकर संकट खड़ा हुआ है, पहचान का संकट, जिससे उबरने का वे तत्कालिक और सरल रास्ता ढूँढने लगे हैं। अपने वंश गोत्र को थोड़े ही संशोधन के साथ अपने नाम के साथ जोड़ने लगे हैं, जैसे चिनालिये से चंद्रिल या चंचल, सौदे से सौदाई या सूद लिखने लगे हैं। एक सज्जन ने पारचा को पार्थ बना लिया है। मेरी माँ का वंश गोत्र केसले है, जिसे कुछ लोग केसवाल की तरह लिखने लगे हैं। ये उन्हें आसान लगता है। इन सब के पीछे पहचान की तड़फ है, जो जातिवाद की घोर अमानवीयता के कारण अतिक्रिया स्वरूप उपजी है। दलित पढ़ लिख कर समाज की मुख्य धारा से जुड़ना चाहते हैं, लेकिन सवर्ण उन्हें इस धारा से रोकता है, उनसे भेदभाव बरतता है, अपने से हीन मानता है। उसकी बुद्धिमत्ता, योग्यता, कार्यकुशलता पर संदेह व्यक्त किया जाता है। प्रताड़ित करने के तमाम हथकंडे अपनाए जाते हैं। इस पीड़ा को वही जानता है जिसने इसकी विभीषिका के नस्तर अपनी त्वचा पर सहे हैं, जिसने जिस्म को सिर्फ बाहर से ही घायल नहीं किया है, अंदर से भी छिन्न भिन्न कर दिया है। अस्तित्व के इस संकट काल में मुझ जैसा कोई जातिबोधक सरनेम के साथ आता है तो वे तमाम लोग चौकन्ने हो जाते हैं। उन्हें लगता है जैसे कोई उनका भेद खोल रहा है, क्योंकि समस्या से पलायन उन्हें सहज और सरल लगता है, जबकि सच यह है कि बदलाव पलायन से नहीं, संघर्ष और संवाद से आएगा। मोहनदास नैमिष राय कवि, लेखक, पत्रकार, आर्यनगर, नई दिल्ली में रहते थे। उन दिनों जब भी मैं दिल्ली आता था, उनके घर पर ही ठहरता था। अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान नई दिल्ली में चंदा का इलाज चल रहा था। चंद्रपुर महाराष्ट्र में आना पड़ता था। मोहनदास नैमिष राय जी की पत्नी शकुंतला जी ने सगे संबंधियों से भी ज़्यादा मदद की थी। दफ्तर से छुट्टी लेकर हमारे साथ अस्पतालों और डॉक्टरों के चक्कर काटे थे। आयुर्विज्ञान संस्थान के बरामदों में घंटों भूखे प्यासे खड़े रहकर अपना नंबर आने का इंतजार किया था। मोहनदास नैमिष राय जी अपने किसी संपादक मित्र से मिलाने ले गए थे। उनकी पत्रिका में कुछ समय तक नैमिष राय जी ने संपादकीय विभाग में काम किया था।
पत्रिका का दफ्तर और संपादक का निवास एक ही साथ था। मकान की सीढ़ियाँ चढ़ते हुए नैमिष राय जी ने कहा, आपका परिचय यदि सिर्फ ओम प्रकाश कहकर ही दिया जाए। मुझे अजीब सा झटका लगा था यह सुनकर। मैंने पूछा, क्यों? उन्हें मेरे विषय में ज़्यादा पता नहीं है। आदमी तो अच्छे हैं, मेरी काफ़ी इज्जत करते हैं, फिर भी। नैमिष राय जी ने सफाई दी थी। मेरे सामने सब कुछ स्पष्ट हो गया था। एक बार तो मन में आया वापस लौट चलूं, लेकिन भागना तो समस्या का समाधान नहीं था। उनके पीछे पीछे चल दिया था। जैन साहब सामने की कुर्सी पर बैठे थे। जब तक मोहनदास नैमिष राय विधिवत परिचय की औपचारिकता निभाते, मैंने स्वयं आगे बढ़कर जैन साहब को अपना परिचय दे दिया था। वे गर्मजोशी से मिले थे। उनकी बातों या व्यवहार से ऐसा कुछ नहीं लगा था कि उन पर मेरे सरनेम का कुप्रभाव पड़ा है। दलित आंदोलन से जुड़े रचनाकारों, बुद्धिजीवियों, कार्यकर्ताओं को अपने अंतर्द्वंद्वों से लगातार जूझना पड़ता है। कितना भय छिपा हुआ है मन के अंधेरे कोने में, जो हमें सहज जीवन जीने ही नहीं देता। मेरी भतीजी सीमा बीए कर रही थी। कथाकार डॉक्टर कुसुम चतुर्वेदी हिंदी विभाग अध्यक्ष थी। एक दिन बातचीत के दौरान मैंने उनसे जिक्र किया कि मेरी भतीजी आपकी स्टूडेंट है। अगले रोज कक्षा में जाते ही डॉक्टर चतुर्वेदी ने सीमा से पूछ ही लिया कि ओम प्रकाश वाल्मीकि को जानती हो? सीमा ने कक्षा में एक नज़र डाली और इनकार कर दिया। उसी दिन शाम को सीमा ने पूरा किस्सा सुनाते हुए अपनी सफाई दे डाली थी। सभी के सामने अगर मान लेती कि आप मेरे चाचा हैं तो सहपाठियों को मालूम हो जाता कि मैं वाल्मीकि हूँ। आप फेस कर सकते हैं, मैं नहीं कर सकती। गले में जाति का ढोल बांधकर घूमना कहाँ की बुद्धिमानी है। सीमा के तर्क समूची व्यवस्था की विद्रूप तस्वीर बनकर सामने खड़े थे। सीमा और चंदा दोनों ने मिलकर एक संयुक्त मोर्चा बना लिया मेरे सरनेम के खिलाफ। चंद्रपुर महाराष्ट्र से स्थानांतरित होकर जब देहरादून आया तो मकान की समस्या मुंह बाए सामने खड़ी थी। महीना भर भटकने के बाद डॉक्टर सिंहवानी का मकान मिला था कानपुर में। दो छोटे छोटे कमरों में पूरी गृहस्थी को समेटना पड़ा था। ऐसा नहीं था कि देहरादून में मकानों की कमी थी या मैं किराया देने की स्थिति में नहीं था। बस मकान मालिक मेरे नाम का उत्तरार्थ सुनते ही आए बाएं करने लगते थे या फिर कोई बहाना गढ़कर इनकार कर देते थे। डॉक्टर सिंहवानी के मकान से आगे मोड़ पर भोला राम खरे रहते थे। उनकी पत्नी रामेश्वरी मेरी पूर्व परिचित थी। थे तो वे भी वाल्मीकि ही, लेकिन खरे सरनेम लगा रखा था। यह मकान उनके ही माध्यम से मिला था।
उनकी बेटी मंजू बैंक में नौकरी करती थी। अक्सर शाम को या छुट्टी के दिन मंजू चंदा के पास आ जाती थी। दोनों के बीच ननंद भाभी का रिश्ता बन गया था। इस रिश्ते की चपेट में मुझे भी आना पड़ गया था। मंजू मेरी मुंह बोली बहन बन गई थी। इसी बीच मंजू का रिश्ता तय हो गया था। शादी विवाह का पूरा इंतजाम मेरे ही हाथों से हुआ था। बड़े भाई की जिम्मेदारी मैंने निभाने का पूरा प्रयास किया था। दफ्तर से छुट्टी लेकर घर बाहर के तमाम कार्य पूरे किए थे। चंदा ने घर के भीतर की जिम्मेदारी संभाल रखी थी। सभी कार्य सुचारू ढंग से पूरे हुए थे। जिस रोज मंजू की शादी का कार्ड छपकर आया था, एक हादसा हो गया था। दर्शनाभिलाषियों की सूची में घर परिवार के सभी लोगों के नाम छपे थे, सिर्फ मेरा नाम गायब था। मैंने इस बात को सहज ढंग से लेकर नज़रअंदाज कर दिया था, लेकिन मेरी पत्नी को ये बात परेशान कर रही थी। उसने मंजू से पूछ ही लिया कि कार्ड पर इनका नाम कैसे छूट गया। मंजू ने बहानेबाजी करके बात को टालने की कोशिश की थी, लेकिन चंदा ने जिद्दी स्वभाव पाया है, वह अड़ गई। मंजू से सच्चाई उगलवा कर ही दम लिया था। भाभी, यहाँ कोई नहीं जानता कि हम वाल्मीकि हैं। सभी को यही पता है खरे हैं। भैया का नाम छपते ही भेद खुल सकता था। मंजू रुवासी हो गई थी। चंदा को एक और अवसर मिल गया था मेरे सरनेम के खिलाफ मोर्चाबंदी करने का। ऐसा ही हादसा एक और रिश्तेदारी में हुआ था। चंदा की भतीजी की शादी के कार्ड पर भी सभी के नाम थे, मुझे उसमें भी छोड़ दिया गया था। इन सब का अर्थ ये कतई नहीं है कि उन सबके संबंध मुझसे खराब हैं। वे सब मेरे आत्मीय हैं। मेरे सरनेम से उनकी पहचान के खुल जाने का डर बना रहता है। इस सरनेम के कारण जो दंश मुझे मिले हैं उनको बयान करना कठिन है। परायों की बात तो छोड़िए, अपनों ने जो पीड़ा दी है वह अकथनीय है। परायों से लड़ना जितना आसान है, अपनों से लड़ना उतना ही दुष्कर। डॉक्टर सुखबीर सिंह दिल्ली विश्वविद्यालय के शिवाजी कॉलेज में रीडर थे। हिंदी के विद्वान, समीक्षक, कवि, लेखक। वे भी मेरे सरनेम से दुखी थे। उनके निवास विश्वास नगर शाहदरा दिल्ली पर एक रात रुकने का अवसर मिला था। पराग प्रकाशन के श्री कृष्ण जी से काली रेत उपन्यास के प्रकाशन के संबंध में बात करनी थी। डॉक्टर सुखबीर सिंह जी के साथ ही मैं पराग प्रकाशन गया था। श्री कृष्ण जी उपन्यास छापने को तैयार हो गए थे। यह अलग बात है कि उपन्यास आज तक नहीं छपा है। उस रात डॉक्टर सुखबीर सिंह से एक लंबी चर्चा हुई थी वाल्मीकि सरनेम को लेकर। उस रात उन्होंने मेरे नाम से वाल्मीकि हटाकर खैरवाल चस्पा कर दिया था।
उनकी सद्य प्रकाशित पुस्तक सूर्यांश पर मैंने समीक्षा लिखी थी, जिसे लेकर वे आजकल में स्वयं गए थे। संपादक मंडल के एक रहस्य ने ओम प्रकाश के साथ खैरवाल लगा देखकर जब आश्चर्य व्यक्त किया तो डॉक्टर सुखबीर सिंह ने कहा, नहीं, अब से हम उन्हें वाल्मीकि नहीं, खैरवाल ही कहेंगे। वाल्मीकि को अपने हाथ से काटकर उन्होंने खैरवाल लिख दिया था। आजकल में यह समीक्षा ओम प्रकाश खैरवाल के नाम से ही छपी थी। डॉक्टर सुखबीर सिंह को भी अपनी पहचान के खुल जाने का भय था, इसलिए वह सरनेम को अपने से दूर रखना चाहते थे। यही समस्या हरकिशन संतोषी जी की भी है। कई बार वे इस सरनेम पर कटाक्ष कर चुके हैं। हरकिशन संतोषी जी के एक मित्र हैं सरदार ज्ञान सिंह, जो मेरठ के पास खेखड़ा गांव के रहने वाले हैं। वे मुझे मेरे दलित लेखन के द्वारा ही जानते हैं। मेरी कविताओं, कहानियों से प्रभावित हैं। अक्सर लंबे लंबे पत्र लिखते हैं, जहां एक ओर मेरी रचनाओं पर उत्साहवर्धक टिप्पणियां होती हैं, वहीं वे मुझे यह भी समझाने या उपदेश देने की कोशिश करते हैं कि मैं पढ़ा लिखा मूर्ख हूँ। वाल्मीकि सरनेम के कारण वे मुझे एक अशिक्षित व्यक्ति से भी गया गुजरा मानते हैं। उनकी मान्यता है कि मैं जानबूझकर ब्राह्मणवादी दलदल में फंसा हूँ। मुझे वाल्मीकि सरनेम छोड़ देना चाहिए। अक्सर हरकिशन संतोषी जी और उनकी पत्नी का उदाहरण देकर समझाते हैं। सफाई संगठनों के कर्मचारियों के निमंत्रण पत्र बहुतायत में आते हैं मेरे पास, जिनमें सभाओं, बैठकों, अधिवेशनों का जिक्र होता है। एक बार मैंने हरकिशन संतोषी जी से इस बात का जिक्र किया तो वे मुस्कुरा कर बोले, वाल्मीकि सरनेम लिखोगे तो ऐसा ही होगा, सफाई कर्मचारी ही समझे जाओगे। मेरी रचनाओं पर जो पाठकों के पत्र आते हैं, उनमें कुछ पत्र वाल्मीकि युवाओं के भी होते हैं, जो अपने नाम के साथ वाल्मीकि सरनेम जोड़ना चाहते हैं। नवोदित कवि महेंद्र बेनीवाल ने भी वाल्मीकि सरनेम अपने नाम के साथ लगाने की इच्छा जाहिर की थी। एक लंबा पत्र व्यवहार चला था। कुछ दिन लिखा भी, लेकिन बाद में बेनीवाल लगा लिया। अभी हाल ही में एक कार्यक्रम में मुझे बौद्ध साहित्य एवं दर्शन पर व्याख्यान देने के लिए आमंत्रित किया गया था। मुझसे पहले दो दिन विद्वान बोल चुके थे। जैसे ही मैं बोलने के लिए माइक पर आया, एक श्रोता ने ठोक दिया, वाल्मीकि बौद्ध दर्शन और साहित्य पर बोलेगा, शर्म नहीं आती?
उनकी टिप्पणी पर पूरा वातावरण बिगड़ गया था। आयोजकों ने उसे रोकने की कोशिश की थी। मेरी बात और तर्क सुनने के लिए वह तैयार नहीं था। मैंने हिंदू समाज में फैली जाति भावना पर बोलना शुरू किया तो वह कुछ शांत हुआ। मुझे लगा कि समस्या गहरी है और उसके समाधान मात्र बाहरी, आंतरिक विसंगतियों पर संवादहीनता है। उस घटना पर आयोजक दुखी और खिन्न हुए थे, लेकिन मेरे लिए यह एक ऐसा अनुभव था जिसने मुझे और अधिक शक्ति दी थी। डॉक्टर धर्मवीर से एक मुलाकात के दौरान इस सरनेम से उपजी वितृष्णा पर बातचीत हुई थी। उनका कहना है, इसे हटाइए मत, यह आपकी पहचान बन गया है। चंडीगढ़ में पाँच राज्यों दिल्ली, पंजाब, हरियाणा, हिमाचल और उत्तर प्रदेश के दलित साहित्यकारों का सम्मेलन हुआ था। दो दिन चलने वाले इस सम्मेलन के अंतिम सत्र में मुझे अपना वक्तव्य देना था। मेरे बाद दलीप सिंह एडवोकेट हिमाचल का वक्तव्य हुआ था। वे भूतपूर्व विधायक हैं, अच्छे वक्ता हैं। उन्होंने मेरे सरनेम पर एक उत्साहवर्धक टिप्पणी की थी। साथ ही मेरी कविताओं और कहानियों पर भी समीक्षात्मक चर्चा की थी। चर्चा में कुछ ऐसे मुद्दे उठ गए थे कि अंतिम सत्र उत्तेजक वातावरण में समाप्त हुआ था। वाल्मीकि सरनेम ने यहाँ भी अपना असर दिखाया था। सभी साहित्यकार किसान भवन में ही ठहरे थे। मैं अपने मित्र राम सिंह जी के निवास सेक्टर सैंतालीस में रुका था। उनकी पत्नी इंदु जी साहित्यिक अभिरुचि संपन्न है। पुस्तकों के अध्ययन मनन का उन्हें शौक है। सत्र में हुई चर्चा का जिक्र मैंने उनसे किया था। वैसे तो वे कभी खुलकर नहीं कह सकी, लेकिन उस रोज उन्होंने दबे स्वर में कहा था, वाल्मीकि सरनेम कुछ ठीक नहीं लगता। उस समय इस पर हम ज़्यादा बहस नहीं कर सके थे, न वैसी कोई गुंजाइश थी। अगले रोज वे लोग मुझे बस अड्डे तक छोड़ने आए थे। सेक्टर सैंतालीस में जहाँ बसें रुकती हैं, बेंचों पर ड्राइवर और कंडक्टर बैठे रहते हैं। जिस समय हम वहाँ पहुँचे, वे ज़ोर ज़ोर से बहस कर रहे थे। ज़्यादातर ड्राइवर सिख थे। एक ड्राइवर ने बहस का समापन करते हुए, कुछ भी कहो, चाहे जिन्ना बड़ा अफसर बन जावे, उसदी जात नहीं बदल सकती, चूड़ा है तो रहेगा चूड़ा ही। इस वार्तालाप को सुनकर इंदु जी ने मेरी ओर देखा। उनकी आँखों में जैसे प्रश्न था, अब कहो लेखक जी, इसके बाद भी आपके सरनेम का कोई औचित्यपूर्ण तर्क है? कुछ देर की खामोशी के बाद इंदु जी ने कहा था, आपका ये सरनेम किसी दिन आपकी प्रतिष्ठा को ज़बरदस्त धक्का पहुंचाएगा। उसी क्षण पास खड़ी उनकी बेटी सोनिया बोल पड़ी, अंकल जी, मैं अपने नाम के साथ वाल्मीकि लिखूंगी। उनका बेटा साहिल इस चर्चा को समझ नहीं पा रहा था।
इंदू जी भविष्य के प्रति आशंका से भर गई थी, कुछ बोल नहीं पाई, बस ड्राइवरों की ओर एकटक देख रही थी। दफ्तर में भी कई अधिकारी, सहकर्मी तथा अधीनस्थ कर्मचारी इस सरनेम के कारण मेरा मूल्यांकन कम करके आंकते हैं। शुरू शुरू में गुस्सा आता था, आक्रोश में उलझ भी पड़ता था। विरोध तो अब भी करता हूँ, लेकिन अलग अलग ढंग से। अब कुछ सहजता से लेता हूँ, क्योंकि यह एक सामाजिक रोग है जो मुझे झेलना पड़ रहा है। जाति ही जहाँ मान सम्मान और योग्यता का आधार हो, सामाजिक श्रेष्ठता के लिए महत्वपूर्ण कारक हो, वहाँ ये लड़ाई एक दिन में नहीं लड़ी जा सकती है। लगातार विरोध और संघर्ष की चेतना चाहिए जो मात्र ब्रह्म ही नहीं, आंतरिक परिवर्तनगामी भी हो, जो सामूहिक बदलाव को दिशा दे। अब तो यह सरनेम मेरे नाम का एक ज़रूरी हिस्सा बन गया है, जिसे छोड़कर ओम प्रकाश की कोई पहचान नहीं है। पहचान और मान्यता दोनों शब्द अपने आप में बहुत कुछ कह देते हैं। डॉक्टर अंबेडकर दलित परिवार में जन्मे थे, लेकिन अंबेडकर ब्राह्मण का घोतक था, जो एक ब्राह्मण अध्यापक का दिया हुआ उपनाम था। लेकिन भीमराव के साथ जुड़कर उनकी पहचान बन गया, जिसके अर्थ ही बदल गए। आज भीमराव का अंबेडकर के बिना कोई अर्थ नहीं है। बात सन 1980 के आसपास की है। मैं और मेरी पत्नी चंदा राजस्थान भ्रमण से वाया दिल्ली चंद्रपुर महाराष्ट्र लौट रहे थे। जयपुर से पिंक सिटी एक्सप्रेस में सीट मिली थी। पास की सीट पर एक संभ्रांत परिवार, पति पत्नी और दो बच्चे बैठे थे, जो जयपुर से नई दिल्ली जा रहे थे। बातचीत में पता चला कि पति पत्नी किसी मंत्रालय में अधिकारी थे। सामान्य बातचीत चल रही थी, सहज और सुखद वातावरण था। राजस्थान की खूबसूरती पर चर्चा चल रही थी। मेरी पत्नी और अधिकारी की पत्नी घुल मिलकर बतिया रही थी। स्त्रियों में अपरिचय की दीवार जल्दी टूटती है। अचानक बातचीत के बीच विषय बदल गया। अधिकारी की पत्नी ने मेरी पत्नी से पूछा, बहन जी, आप लोग बंगाली हैं? मेरी पत्नी ने सहजता से उत्तर दिया, जी नहीं, उत्तर प्रदेश के हैं। मेरे पति ऑर्डिनेंस फैक्ट्री चंद्रपुर महाराष्ट्र में पोस्टेड हैं। कौन जात हो? अधिकारी की पत्नी ने दूसरा सवाल दागा। प्रश्न सुनते ही मेरी पत्नी का चेहरा फक्क पड़ गया और मेरी ओर देखने लगी। सारा माहौल बिगड़ गया था, जैसे अचानक स्वादिष्ट व्यंजन में मक्खी गिर गई। जब तक मेरी पत्नी कुछ उत्तर देती, मैंने उत्तर दे दिया, बंगी।
भंगी शब्द सुनते ही सन्नाटा छा गया। रास्ते भर दोनों परिवारों में कोई संवाद नहीं हुआ। एक ऐसी दीवार बीच में खड़ी हो गई थी जैसे हमने किसी चोर दरवाजे से घुसकर उनकी हंसी खुशी में दखल डाल दी हो। माहौल बोझिल हो गया था। बहुत तकलीफदेह हो गई थी यात्रा। ऐसी एक नहीं अनेक घटनाएं हैं। बचपन से लेकर आज तक न जाने कितने दंश जिस्म पर ही नहीं मन पर भी चुभे हैं। इस घृणा द्वेष के पीछे कौन से ऐतिहासिक कारण हैं? जब जब भी वर्ण व्यवस्था को आदर्श मानने वालों और हिंदुत्व पर गर्व करने वालों से पूछा तो सीधे उत्तर देने के बजाय बात को अक्सर टाल जाते हैं या नाराज हो जाते हैं। ज्ञान की बड़ी बड़ी बातें कहेंगे, लेकिन इस सच्चाई को स्वीकार नहीं करेंगे कि आदमी को जन्म के आधार पर मानवीय मूल्यों से वंचित रखना किसी भी तरह न्याय संगत नहीं है। स्वर्णों के मन में कई प्रकार के पूर्वाग्रह हैं जो आपसी संबंधों को सहज नहीं होने देते हैं। भारतीय समाज में जाति एक महत्वपूर्ण घटक है। जाति पैदा होते ही व्यक्ति की नियति तय कर देती है। पैदा होना व्यक्ति के अधिकार में नहीं होता। यदि होता तो मैं भंगी के घर पैदा क्यों होता? जो स्वयं को इस देश की महान सांस्कृतिक धरोहर के तथाकथित अलम्बरदार कहते हैं, क्या वे अपनी मर्जी से उन घरों में पैदा हुए हैं? हाँ, इसे जस्टिफाई करने के लिए अनेक धर्मशास्त्रों का सहारा वे जरूर लेते हैं। वे धर्मशास्त्र जो समता, स्वतंत्रता की हिमायत नहीं करते, बल्कि सामंती प्रवृत्तियों को स्थापित करते हैं। तरह तरह के मिथक रचे गए, वीरता के, आदर्शों के, कुल मिलाकर क्या परिणाम निकले? पराजित, निराशा, निर्धनता, अज्ञानता, संकीर्णता, कूपमंडूकता, धार्मिक जड़ता, पुरोहितवाद के चंगुल में फंसा, कर्मकांड में उलझा समाज जो टुकड़ों में बंटकर कभी यूनानियों से हारा, कभी शकों से, कभी हूणों से, कभी अफगानों से, कभी मुगलों, फ्रांसीसियों और अंग्रेजों से हारा, फिर भी अपनी वीरता और महानता के नाम पर कमजोर और असहायों को पीटते रहे, घर जलाते रहे, औरतों को अपमानित कर उनकी इज्जत से खेलते रहे। आत्मश्लाघा में डूबकर सच्चाई से मुंह मोड़ लेना, इतिहास से सबक ना लेना, आखिर किस राष्ट्र के निर्माण की कल्पना है? वक्त बदला है, लेकिन कहीं कुछ है जो सहज नहीं होने देता है। कई विद्वानों से जानना चाहा कि सवर्णों के मन में दलितों, शूद्रों के लिए इतनी घृणा क्यों है? पेड़ पौधों, पशु पक्षियों को पूजने वाला हिंदू दलितों के प्रति इतना असहिष्णु क्यों है? आज जाति एक विशिष्ट और महत्वपूर्ण घटक है।
जब तक यह पता नहीं होता कि आप दलित हैं तो सब कुछ ठीक रहता है। जाति मालूम होते ही सब कुछ बदल जाता है। फुसफुसाहटें, दलित होने की पीड़ा चाकू की तरह नस नस में उतर जाती है। गरीबी, अशिक्षा, छिन्न भिन्न दारुण जिंदगी, दरवाजे के बाहर खड़े रहने की पीड़ा भला अभिजात्य गुणों से संपन्न स्वर्ण हिंदू कैसे जान पाएंगे? जाति ही मेरी पहचान क्यों? कई मित्र मेरी रचनाओं में मेरे लाउडनेस, एरोगेंस हो जाने की ओर इशारा करते हैं। उनका इशारा होता है कि मैं संकीर्ण दायरे में कैद हूँ। साहित्यिक अभिव्यक्ति को व्यापक अर्थों में ग्रहण करना चाहिए, संकीर्णता से बाहर आना चाहिए। यानी मेरा दलित होना और किसी विषय पर अपने परिवेश, अपनी सामाजिक आर्थिक स्थिति के अनुसार दृष्टिकोण बनाना एरोगेंस हो जाना है। क्योंकि मैं उनकी नज़र में सिर्फ एससी हूँ, दरवाजे के बाहर खड़ा रहने वाला।